नमस्कार और स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Competition Community के यूट्यूब चैनल में। मैं हूं सौरभ और आप लोग देख रहे हैं SSC CGL and CHSL का यूट्यूब कोर्स। जैसे कि आप लोग देख पा रहे हैं, मैं यहां पर आज एक नया टॉपिक स्टार्ट कर रहा हूं और ये टॉपिक है Time and work, यानी कि समय एवं कार्य। ठीक है, साथ ही साथ हम यहां पर इसके साथ हम ये भी पढ़ेंगे पाइप एंड सिस्टर्न, और इसको मैं पार्ट टू वीडियो में कवर करूंगा। अगर इन दोनों टॉपिक की बा-, मैं बात करूं तो 25 में से एक सवाल जो है वो फिक्स्ड है आपका Time and work और पाइप एंड सिस्टर्न में से। दोनों के दोनों जो है एक ही कॉन्सेप्ट पे चलते हैं, तो इसको हम साथ साथ लेकर चलेंगे। पहले वीडियो में Time and work, second video में हम पाइप एंड सिस्टर्न को भी कवर करने वाले हैं। ठीक है, अगर मैं यहां पर लेवल ऑफ डिफिकल्टी की बात करूं तो लिव-, जो आपका डिफिकल्टी लेवल है थोड़ा सा आसान ही रहता है पेपर में, और मैं यहां पर मॉडरेट और, और थोड़े से डिफिकल्ट क्वेश्चंस भी कराऊंगा ताकि सारे पैटर्न ऑफ क्वेश्चंस आपसे कवर हो जाए और एग्जाम में अगर थोड़ा सा भी डिफिकल्ट क्वेश्चन भी आ गया तो वो भी आपसे बनेगा। ठीक, इस लेक्चर की पीडीएफ चाहते हैं तो वो आपको Competition Community के वेबसाइट में मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, वहां पे आप जाके इसको डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक, साथ ही साथ आप में से कई लोगों को ये क्वेश्चंस थे कि अगर हमसे प्रैक्टिस शीट नहीं बन रहा है तो उसके सवाल कैसे लगाए जाए, हमारे जो लेक्चर में कुछ क्वेश्चंस हम यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं वो समझ में नहीं आया तो उससे डाउट कैसे पूछा जाए। तो, अ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको टेलीग्राम चैनल मिल जाएगा, आप टेलीग्राम चैनल में जा सकते हैं। वहां पर आपको हमने टेलीग्राम जो है ग्रुप डिस्कशन भी हमने वहां पे बना दिया गया है। ठीक है, तो ग्रुप डिस्कशन अलग है टेलीग्राम का और साथ में टेलीग्राम चैनल अलग है। तो ग्रुप डिस्कशन में आप हमसे हमारे मटेरियल द्वारा जो भी आपको नहीं समझ में आए, चाहे वो प्रैक्टिस शीट से रिलेटेड हो, चाहे लेक्चर से रिलेटेड हो, या कोई क्वेश्चन आपको SSC CGL CHSL से रिलेटेड पूछना है, सारी चीजें आप वहां पर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो है आपको टेलीग्राम चैनल का और साथ में ग्रुप का लिंक दिया हुआ है, आप वहां जुड़, जुड़ सकते हैं। ग्रुप डिस्कशन में आप क्वेश्चंस पूछ सकते हैं। टेलीग्राम चैनल में हम आपको यहां से जो भी नोटिफिकेशन है वो सारे हम आपको वहां पे प्रोवाइड करते हैं। ठीक है, यूट्यूब के साथ साथ। चलिए, हमारे चैनल पे अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें, क्योंकि देखिए फ्री ऑफ कॉस्ट और बेस्ट क्वालिटी कंटेंट के साथ आपका प्रिपरेशन चल रहा है, तो आप यहां पर इसका फायदा उठा सकते हैं और अपने SSC CGL और CHSL के प्रिपरेशन को घर में बैठकर एक बहुत ही बेहतरीन तरीके से आप कर सकते हैं अगर आप यहां से सारे वीडियोस हमारा फॉलो कर रहे हैं तो। चलिए, इन्हीं को कुछ बातों के साथ अब मैं आज के इस लेक्चर को स्टार्ट करता हूं, जिसमें कि आज हम डिस्कस करने वाले हैं Time and work, समय एवं कार्य। ठीक है, तो देखिए सबसे पहला प्रश्न जो है आपके स्क्रीन के ऊपर दिया हुआ है, यहां पे दिया हुआ है P can do one fourth work in ten days, Q can do 40% work in 40 days and R can do one third work in 13 days. Who will complete the work first? P जो है किसी कार्य का एक चौथाई भाग को 10 दिन में करता है, Q जो है 40% काम को, अ, 40 दिनों में पूरा करता है और R जो है एक तिहाई भाग को 13 दिनों में पूरा करता है। तो सबसे जल्दी इनमें से कौन कार्य को पूरा करेगा?
देखिए, कार्य जो होता है उसको या तो आप फ्रैक्शनल में एक यूनिट से रिप्रेजेंट कर सकते हो या हंड्रेड परसेंटेज से भी रिप्रेजेंट कर सकते हो, दोनों तरीके से आप इसको रिप्रेजेंट कर सकते हैं। और हम यहां पर जो फॉलो करेंगे वो एक्चुअली एलसीएम अप्रोच का होगा, जिसके ऊपर मैं आऊंगा। पहले देखिए, सबसे पहले आप यहां पर यह सीखिए कि अगर कोई व्यक्ति आधे काम को कुछ समय में कर रहा है तो पूरे काम को कितने समय में करेगा, ये अगर आपको निकालना है तो इस तरीके के प्रश्नों को पहले हैंडल कैसे करना है वो पहले समझ लेते हैं, ठीक। जैसे कि सपोज करिए, मैं एक एग्जांपल देता हूं कि एक व्यक्ति है वो आधे काम को आधे काम को करने के लिए अगर सपोज करिए पांच दिन लेता है, बात समझ में आ गई, आधे काम को करने के लिए पांच दिन लेता है तो पूरे काम को करने में कितना दिन लगेगा, तो आप कहोगे पांच इंटू दो दिन लगेगा, मतलब कि दस दिन लगेगा। क्योंकि देखिए आधे काम को करने के लिए पांच दिन ले रहा है तो पूरे काम को करने के लिए आप क्या करेंगे, दो को यहां मल्टीप्लाई कर देंगे तो आपका उत्तर आ जाएगा दस डेज। सिंपल सी बात है। तो इसी प्रकार अगर कोई भी व्यक्ति यहां पर एक चौथाई भाग दस दिन में कर रहा है, दस दिन में एक चौथाई भाग कर रहा है, तो पूरे काम को पी करने में कितना समय लेगा, दस डिवाइडेड बाय वन फोर्थ करना होगा यहाँ पे, ठीक है। और वन फोर्थ करने पर ये चार ऊपर आ जाता है तो चालीस दिन इसे लगेंगे, ठीक। साथ में अगर क्यू जो है चालीस प्रतिशत काम को कर रहा है चालीस दिन में, तो चालीस डिवाइडेड बाय फोर्टी परसेंटेज करना होगा। और फोर्टी परसेंटेज का मतलब क्या होता है, फोर्टी डिवाइडेड बाय हंड्रेड, मतलब यहां से हंड्रेड जो है वो बट्टा में चला जाता है, तो ये चालीस चालीस कर जाता है, मतलब हंड्रेड डेज में पूरा करेगा, ठीक। यदि मैं इससे अगर, अगर आपसे पूछा जाए कि एक तिहाई काम को आर जो है वो तेरह दिन में कर रहा है, तो आर को पूरा कार्य करने का समय कितना लगेगा, तो तेरह डिवाइडेड बाय एक तिहाई आपको करना होगा। तेरह डिवाइडेड बाय एक तिहाई मतलब तीन ऊपर मल्टीप्लाई हो जाएगा, ठीक है, यानी कि यहां पर इसको थर्टी नाइन डेज लगेंगे पूरे काम को करने के लिए। बात समझ में आ रही है? तो ये बेसिक सा कॉन्सेप्ट है जो आपको पता होना चाहिए कि अगर कोई व्यक्ति एक चौथाई काम को करने में दस दिन ले रहा है, पूरे काम को करने के लिए एक चौथाई को वहां पे बांट दोगे तो चालीस दिन में करेगा, ठीक है। अगर चालीस प्रतिशत है, चालीस प्रतिशत को बांट दीजिए, प्रतिशत एक फ्रैक्शन ही तो होता है, चालीस बटा सौ, तो चालीस बटे सौ से यहां से सौ दिन में ये पूरा कर रहे कार्य को। अगर आर, आर की बात करें तो तेरह, तेरह दिन लग रहे थे एक तिहाई काम के लिए, तो तीन गुना करोगे तो थर्टी नाइन आएगा, जो कि थर्टी नाइन यानी कि उनचालीस दिन में पूरे के पूरे कार्य को कंप्लीट कर देगा। अब सवाल पूछ रहा था कि who will complete the work first, सबसे पहले सबसे जल्दी इस कार्य को कौन करेगा? भाई सबसे जल्दी वही करेगा ना जिसको सबसे कम समय लग रहा है। तो आर जो है थर्टी नाइन डेज में कार्य को कंप्लीट कर रहा है, तो आपका उत्तर हो जाएगा कि आर इस कार्य को सबसे जल्दी कंप्लीट करेगा। क्लियर है, बात समझ में आ गई? सबसे पहली बात, अगर फ्रैक्शनल वैल्यू में अगर दिया है कि अगर कोई व्यक्ति आधे काम को इतने दिन में कर रहा है, ठीक है, तो पूरे काम को कितने दिन में करेगा, ये आपको निकालना आना चाहिए। उस फ्रैक्शन से उस टाइम को आप डिवाइड कर लीजिए तो पूरे काम का वैल्यू आ जाएगा। यहां तक बातें समझ में आ गई? चलिए, ये तो हो गई भाई कुछ क्वेश्चन की बात। अब मैं आपको ले चलता हूं कॉन्सेप्ट में, और कॉन्सेप्ट समझते हैं हम कि, अ, समय और कार्य का कॉन्सेप्ट क्या है। उसके बाद फिर वापस आएंगे इसके क्वेश्चंस में। तो आप लोग हेडिंग डाल सकते हैं अपने कॉपी पर, time and work, time and work, ठीक, यानी कि ब्रैकेट में आप लिख सकते हैं समय एवं कार्य, ठीक है, समय एवं कार्य।
ठीक है, जहां तक मैं बात करूं इसके कॉन्सेप्ट की, इस, इसमें जो कॉन्सेप्ट लगता है वो क्या लगता है, तो आपको यहां पर समझना होगा कि कार्य जो होती है, कार्य बराबर होता है एफिशिएंसी, ठीक है, एफिशिएंसी गुणे टाइम, यानी कि work is equal to efficiency into time होता है, यानी कि कार्य बराबर होती है दक्षता, ठीक, दक्षता और गुणे यहां पर समय आ जाएगा, ठीक। तो आप सिंपल लैंग्वेज में इस तरीके से लिखेंगे, work is equal to efficiency multiplied by time, ये आपका फॉर्मूला बन गया, ठीक। मतलब समझिए यहां से दो चीजें हैं भाई, एक तो ये है कि वर्क जो होता है, यहां से आप समझेंगे इसको, वर्क जो होता है वो समानुपाती होता है दक्षता का, वर्क जो होता है वो समानुपाती होता है किसका, तो समय का। मतलब ज्यादा समय के लिए काम करोगे तो ज्यादा ज्यादा काम होगा, ज्यादा दक्षता वाले व्यक्ति अगर काम करेंगे तो ज्यादा काम होगा। मतलब कि वर्क जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है दो चीजों पर, एक है भाई एफिशिएंसी के, जिसको दक्षता कहते हैं, एक है समय के, जिस यानी कि कितने समय के लिए कार्य हो रहा है। देखिए अगर यहां पर आप टाइम स्पीड डिस्टेंस से इसको रिलेट कर सकते हैं, बहुत अच्छी बात है, क्योंकि डिस्टेंस बराबर होता है स्पीड मल्टीप्लाइड बाय टाइम। तो डिस्टेंस जो है एक तरीके से वर्क का काम करता है, स्पीड एक तरीके से एफिशिएंसी का काम करता है, और टाइम उतने टाइम के लिए जो भाग रहा है व्यक्ति उसी को हम टाइम कहते हैं। या से या यहां पर ऐसे समझिए जितने समय के लिए व्यक्ति काम कर रहा है उसी को हम यहां पर, अ, टाइम कहते हैं, ठीक है। यहां से समझ में आ गई कुछ बातें, work is equal to efficiency into time का। चलिए अब मैं यहां से आगे बढ़ता हूं, कुछ बातें हम कर लेते हैं, ठीक। जैसे कि पहले तो समझिए एफिशिएंसी का मतलब क्या होता है, एफिशिएंसी का मतलब क्या होता है इसको समझिए। एफिशिएंसी का मतलब क्या है भाई, ये जो एफिशिएंसी ई हमने लिख दिया, इसका मतलब समझना जरूरी है। एफिशिएंसी का मतलब क्या है, एफिशिएंसी का मतलब है कि एक दिन में कितना कार्य हुआ, या एक घंटे में कितना कार्य हुआ, एक सेकंड में कितना कार्य हुआ, या एक मिनट में कितना कार्य, मतलब प्रति यूनिट समय में, यानी कि प्रति एकल समय में, या आप कर सकते हैं पर, पर यूनिट टाइम में जितना यूनिट काम हम कर रहे हैं उसको हम कहते हैं एफिशिएंसी। अगर आप फॉर्मूला देखें एफिशिएंसी का, क्योंकि यहां पर हमने ये देख लिया कि वर्क बराबर एफिशिएंसी इंटू टाइम होता है, तो अगर इससे आप सेकंड फॉर्मूला देखें तो एफिशिएंसी बराबर क्या हो जाएगा, वर्क डिवाइडेड बाय टाइम हो जाएगा, ठीक है। ये समझ में आ गया सेकंड फॉर्मूला। और अगर तीसरा फॉर्मूला, यानी कि अगर टाइम के ऊपर सवाल बन जाए तो तीसरा फॉर्मूला क्या हो जाएगा, तीसरा फॉर्मूला हो जाएगा टाइम बराबर होता है वर्क डिवाइडेड बाय एफिशिएंसी। यहां तक समझ में आ गई बातें। अगर समय के ऊपर आधारित प्रश्न है तो समय निकालने का एकमात्र तरीका होता है वर्क डिवाइडेड बाय एफिशिएंसी, यानी कि कितना कार्य हमें करना है, बटा में क्या डालेंगे, डिवाइडेड बाय जो व्यक्ति कार्य कर रहा है, यानी कि सपोज करिए ए अकेले कार्य कर रहा है तो ए की दक्षता, बी अकेले कार्य कर रहा है तो बी की दक्षता, अगर ए बी मिलकर कार्य कर रहे हैं तो ए बी की कंबाइंड दक्षता क्या है। दक्षता जब मैं कह रहा हूं तो दक्षता का मतलब है एक ही दिन में कितना कार्य हो रहा है, ठीक है, और कार्य कितना है, कार्य बटे एक दिन में कितना कार्य है, इन दोनों को बांट दोगे तो समझ में आ जाएगा कितने दिन में कार्य हुआ, ठीक है। यहां तक बातें समझ में आ गई।
अब देखिए कुछ बातें आप लोग नोट डाउन करेंगे, ठीक, यहां से मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूं, ठीक। बहुत ही सिंपल सी बातें मैं आपके साथ यहां पर डिस्कस करूंगा अभी, और इसको आप थोड़ा सा गौर से समझिएगा, क्योंकि देखिए इसी सब चीजों से आपका जो है कॉन्सेप्ट बिल्डअप होता है, ठीक है। सवालों को तो हम सॉल्व कर लेते हैं, लेकिन बेसिक्स जो है वो बहुत जरूरी है। देखिए अगर मैं आपसे पूछूं कि अगर सपोज करिए कि दो व्यक्ति हैं ए और बी, ए और बी काम कर रहे हैं, तो वर्क डन जो होगा ए प्लस बी द्वारा, ए प्लस बी का जो कंबाइंड वर्क हो जाएगा वो हो जाएगा work done by A plus work done by B. तो work done by A plus B क्या होता है कि ए ने कितना कार्य किया प्लस बी ने कितना कार्य किया, ये होता है work done by A plus B. यदि एफिशिएंसी ऑफ ए की बात करें, ए प्लस बी की एफिशिएंसी की यदि मैं बात करूं तो एफिशिएंसी क्या हो जाएगा, ए की एफिशिएंसी प्लस बी की एफिशिएंसी, मतलब ए एक दिन में कितना कार्य कर रहा है प्लस बी एक दिन में कितना कार्य कर रहा है, इन दोनों को जोड़ेंगे तो ओवरऑल एफिशिएंसी आ जाएगा कि ए प्लस बी की कंबाइंड एफिशिएंसी क्या है। देखिए भाई एफिशिएंसी वर्ड से आप कंफ्यूज नहीं होंगे, एफिशिएंसी जब भी मैं यूज करूं यानी दक्षता मैं यूज करूं, इसका मतलब यह है एकल समय में कितना काम, मतलब कि पर यूनिट टाइम में कितना काम हो रहा है, ये होता है, ठीक। लेकिन यदि आपसे यह पूछा जाए कि बताइए भाई दोनों मिलकर कितने समय में कार्य कर रहे हैं, दोनों मिलकर कितने समय में कार्य कर रहे हैं, मतलब टाइम ए प्लस बी का निकालना है, तो कभी भी आप ऐसा नहीं करेंगे कि time of A plus time of B, ये बिल्कुल गलत है, ठीक, ये बिल्कुल गलत है। तो पहला और दूसरा मैंने ग्रीन कलर में लिखा है कि ये सही है, कार्य जो ए से होता है, ए से होता है प्लस कार्य जो बी से होता है, इन दोनों को जोड़ोगे तो कार्य ए बी ने कंबाइंड कितना किया ये समझ में आएगा। दक्षता ए की और दक्षता बी की यानी efficiency of A plus efficiency of B जोड़ोगे तो combined efficiency of A plus B क्या ही आ जाएगा। लेकिन ऐसा कभी हम नहीं लिख सकते कि समय ए को जितना लगा कार्य करने में और समय बी को जितना लगा कार्य करने में, इन दोनों को जोड़ने पर एक साथ काम करने वाला समय आ जाएगा, ये बिल्कुल गलत है। टाइम निकालने का एकमात्र तरीका है ये थर्ड फॉर्मूला, इससे तो टाइम यदि ए का निकालना है तो हो जाएगा वर्क डिवाइडेड बाय ए की एफिशिएंसी, टाइम यदि बी का निकालना है तो ये हो जाएगा वर्क डिवाइडेड बाय बी की एफिशिएंसी, टाइम यदि ए बी का कंबाइंड टाइम चाहिए तो ये हो जाएगा work divided by A plus B की कंबाइंड एफिशिएंसी। बात समझ में आ गई? तो जिसका टाइम निकालना है पहले उसका एफिशिएंसी निकालना होगा, एक बार एफिशिएंसी निकल गया तो वर्क डिवाइडेड बाय एफिशिएंसी से आपका टाइम निकलता है। टाइम निकालने का ऐसा कोई तरीका नहीं है कि आप ए और बी का टाइम है तो ए प्लस बी कर दिया तो टाइम आ जाए, ऐसा नहीं कर सकते। टाइम कैसे निकालना है तो टाइम निकालना है वर्क डिवाइडेड बाय एफिशिएंसी। यहां तक चीजें क्लियर हो गई, ठीक है। बहुत सारी बेसिक बेसिक सी बातें मैं यहां पर आपके साथ कर रहा हूं। अब देखिए कुछ और बातों के ऊपर डिस्कशन करते हैं। जैसे कि आपने ये सीख लिया कि वर्क जो है ये क्या है, वर्क जो है ये एफिशिएंसी से डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। तो ये सारी चीजें जो हमने टाइम स्पीड डिस्टेंस में सीखा है वो यहां पर भी एप्लीकेबल है। तो चलिए इसके ऊपर थोड़ा सा आप नोट बना के रखिए कि हमने जो फॉर्मूला बनाया भाई वो क्या है। तो हमने देखा कि वर्क जो है वर्क जो है ये एफिशिएंसी के समानुपाती होता है, टाइम के भी समानुपाती होता है। तो सबसे पहली बात आप लिख सकते हैं वर्क जो है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है एफिशिएंसी के, कब, जब टाइम कांस्टेंट है। अब देखिए यहां से कुछ बातें मैं डायरेक्टली लिखूंगा और इसको हम यूज करेंगे, क्योंकि इसको हमने डिटेल में समझा है कहां पर, टाइम स्पीड डिस्टेंस में। समानुपाती का मतलब जब टाइम कांस्टेंट है, बराबर बराबर समय के लिए अगर ए और बी काम करें तो ए और बी का जो कार्य होगा वो इनके कार्य की दक्षता के समानुपाती होगा, यानी जो रेशियो ये है वो रेशियो ये है। दूसरी बात जो है, वर्क जो होता है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल के टाइम होता है, कब, जब एफिशिएंसी कांस्टेंट है, एफिशिएंसी कांस्टेंट, ठीक। हिंदी वाले बच्चे घबराएंगे नहीं, क्योंकि देखिए यहां पर समय जब समान है, समान समय की बात हो रही है तो ये समानुपाती होगा। वर्क यानी कार्य और दक्षता जो है समानुपाती होंगे, और दक्षता जब कांस्टेंट है यानी दो बराबर दक्षता के लोग एक साथ काम कर रहे हैं तो वर्क जो होगा वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू टाइम होगा, यानी जो ज्यादा देर के लिए काम करेगा वो ज्यादा काम कर पाएगा, जो कम देरी के लिए काम करेगा वो कम कार्य कर पाएगा। ठीक है, यहां तक समझ में आ गई बातें। अब तीसरी बात, एफिशिएंसी जो होती है वो व्युत्क्रमानुपाती होता है समय का, इसका भरपूर मात्रा पे यूज होता है Time and work के सवालों में। जब वर्क कांस्टेंट है, जब वर्क कांस्टेंट, कार्य जो है वो समान है, ठीक है, समान कार्य के लिए जब हम समान कार्य कर रहे हैं, ठीक है, बराबर बराबर कार्य हम कर रहे हैं, तो जो यहां पर एफिशिएंसी हो जाएगी, ठीक है, एफिशिएंसी जो होगी उसका समानुपा व्युत्क्रमानुपाती हो जाएगा समय का अनुपात, और समय का जो अनुपात होगा उसका व्युत्क्रमानुपाती अनुपात हो जाएगा किसका, तो दक्षता का अनुपात यानी एफिशिएंसी का। यहां तक बातें क्लियर हो गई सारी बातें। अब यहां से मैं आपको ले चलता हूं सवालों में और देखते हैं हम कुछ सवाल, ठीक। तो देखिए सबसे पहली बात यहां पर दिया हुआ, A can complete a work in thirty days, B can complete in fifty days, both of them working together will complete the work in how many days. देखिए ए किसी कार्य को कितने दिन में पूरा करता है, तो ए इस किसी कार्य को तीस दिन में, बी किसी कार्य को पचास दिन में पूरा करता है, दोनों मिलकर कितने दिन में पूरा करेंगे। देखिए सबसे सिंपल पैटर्न ऑफ क्वेश्चन है जिससे मैंने यहाँ पे स्टार्ट किया। इसके जरिए हम कॉन्सेप्ट सीखेंगे और पहला सवाल है तो मैं धीरे धीरे करके आपको समझाऊंगा यहाँ पर कि पहला सवाल है कि हम इसको किस तरीके से हम इसको सॉल्व करते हैं। तो सबसे पहले तो आपको डायरेक्टली लिख देना ये टाइम, ठीक है। पहले कॉलम में लिखेंगे ए और बी, क्योंकि ए का टाइम दिया, बी का टाइम दिया। सेकेंड कॉलम में हम लिखेंगे टाइम जो कि डेज में है। ए जो है इस कार्य को कितने दिन में करता है, तीस दिन में, ये पचास दिन में करता है, ठीक। तो ये जो सेकंड कॉलम है इसके बारे में एक नोट बना लेना। ये यहां पर क्या हम लिखते हैं, यहां पे हम लिखते हैं टाइम सेकंड कॉलम में किसका टाइम, तो यहां जो व्यक्ति का नाम दिया हुआ है, यहां जो व्यक्ति का नाम दिया हुआ है, इस व्यक्ति को जो पूरा कार्य करने में जो समय लग रहा है, ठीक, इसका नोट बना के रखिए। सेकेंड कॉलम में क्या करते हैं, ए पूरा कार्य को कितने दिन में करेगा, बी पूरे कार्य को कितने दिन में करेगा। यहां आधे कार्य का या एक तिहाई काम का समय लिखकर गलती मत करना। पहले कॉलम में हम क्या लिखते हैं, हमेशा यहां पर टाइम लिखते हैं और पूरे कार्य को करने का समय यहां लिखते हैं, ठीक। यहां पर समझ में आ गई ये चीजें। अब देखिए तीसरे कॉलम में आते हैं, तो तीसरे कॉलम में हम लिखते हैं वर्क।
और वर्क क्या है तो इन दोनों का एलसीएम है। ये हम मान के चलते हैं, एजम्पशन है हमारा, ठीक, ये हमारा एजम्पशन रहता है। एजम्पशन है कि हम क्या करते हैं, इसको एलसीएम ऑफ टाइम ले लेते हैं। एलसीएम ऑफ टाइम क्यों ले रहे हैं, क्योंकि भाई हम चाहते हैं कि हमारी जो दक्षता है वो इंटीजर में रहे, एक पूर्णांक में रहे। एफिशिएंसी को हम पूर्णांक में रखने के लिए इसको एलसीएम ऑफ टाइम लेते हैं, जो कि इसका भी मल्टीपल है, इसका मल्टीपल। जब ये दोनों मल्टीपल आता है तो एफिशिएंसी जो होती है वो वर्क डिवाइडेड बाय टाइम होता है। तो जब हमने वर्क को इसका मल्टीपल ले लिया तो एफिशिएंसी यानी जो दक्षता है वो एक पूर्णांक निकल के आती है, इसलिए हम यहाँ पर एलसीएम ऑफ टाइम ले लेंगे। तो देखिए एलसीएम ऑफ टाइम जब हम लेंगे तो यहाँ से जो वैल्यू आ जाएगा 30 और 50 का एलसीएम होता है 150 यूनिट। तो ये 150 यूनिट हमारा कार्य है। तो ये 150 यूनिट एक्चुअली है क्या, ये कुछ भी हो सकता है, जैसे कि सपोज करिए 150 रोटियां बनाना, 150 कुर्सियां बनाना, ठीक है, 150 पेजेस टाइप करना, या कोई भी इस तरीके का काम जिसमें 150 यूनिट काम हो रहा है, ठीक। तो ये काम जो है यूनिट है, इसको हम मान लेते हैं 150 यूनिट काम करना है। तो देखिए अब हम चौथे कॉलम, चौथे कॉलम में लिखेंगे एफिशिएंसी। दक्षता का मतलब क्या होता है, वर्क पर यूनिट टाइम। अभी तक तो आप समझ ही चुके हैं। एफिशिएंसी का मतलब होता है work done per unit time. अब वर्क क्या है, तो वर्क है 150, ए को करने का समय कितना लग रहा है, तो ए को करने का समय लग रहा है 30। तो वर्क यहां पर, अ, लास्ट कॉलम में क्या लिखेंगे, 150 डिवाइडेड बाय 30। बात समझ में आ रही है, मैं बहुत डिटेल में समझा रहा हूं। यहां पर पहला क्वेश्चन है 150 डिवाइडेड बाय 30, 150 डिवाइडेड बाय 30 करोगे तो यहां पे आ जाएगा 5 यूनिट। तो ये 5 क्या है, ये एक ही एफिशिएंसी है, क्योंकि अगर ए को 30 दिन लगते हैं 150 काम करने के लिए, तो एक एक दिन में 5 5 5 5 यूनिट करके ए कार्य करेगा। बी की दक्षता हो जाएगी 150 डिवाइडेड बाय 50, तो बी जो है इस कार्य को कितने, मतलब कि एक दिन में 3 यूनिट काम करेगा, ठीक। दोनों मिलकर सवाल क्या निकालना था, together they will complete the work in how many days. तो जब दोनों मिलकर कार्य करते हैं तो टाइम होती है भाई वर्क डिवाइडेड बाय एफिशिएंसी, मतलब आपके पास ए प्लस बी की पूरी एफिशिएंसी होना चाहिए और कार्य होना चाहिए। तो कार्य हमने माना 150, इन दोनों को यदि मैं जोड़ दूं तो 5 प्लस 8 यानी कि 3, ए प्लस बी एक दिन में कितना काम करेंगे, 8 यूनिट। देखिए भाई ए एक दिन में 5-5 यूनिट काम कर रहा है, तो ये वर्क यूनिट पर डे है, ये भी यूनिट पर डे है। तो जब दोनों मिल जाएंगे, अगर सपोज करिए 5 रोटी बनाता है एक दिन में, 3 रोटी बनाता है एक दिन में, दोनों को जोड़ दोगे तो कितनी रोटियां बनाएंगे, दोनों एक दिन में 8 रोटियां बनाएंगे। इस तरीके से समझिए 8 रोटी बन रहा है एक दिन में। और अगर 150 रोटियां बनाना है तो अगर एक दिन में 8 रोटी बन रहा है तो टाइम कितना लगेगा, वर्क डिवाइडेड बाय एफिशिएंसी, ठीक। तो बताइए इसका वैल्यू कितना आ जाएगा, एक बार कटेगा, ठीक है, 18, फिर आ-, 8 से कटेगा यहां पर, ठीक, एक बार कटा 8 से कटा, फिर, फिर आपका रिमाइंडर यहां पर 6 का बच रहा है, मतलब थ्री बाय फोर, अट्ठारह तीन बटा चार दिन, मतलब कि जो सी ऑप्शन है बिल्कुल सही जवाब है, ठीक है। यहां पर समझ में आ गया, काफी धीरे धीरे मैंने आपको समझाया है और बहुत ही सिंपल तरीके से मैंने आपको इस चीजें समझाई कि Time and work के सवाल को सॉल्व करना है तो कैसे करना है, ठीक। देखिए अब यहां से थोड़ा सा मैं स्पीड बढ़ाऊंगा, इस तरीके के सवाल को कैसे हल करना है। देखिए अब देखिए यहां से थोड़ा सा मैं अब स्पीड बढ़ाऊंगा कि सवालों को कैसे हल करना है। 50% ए जो है 50% कार्य करता है 16 दिन में, मतलब ए पूरे कार्य को कितने दिन में करेगा, यहां पर पूरे कार्य का समय लिखा जाता है। तो 50% का मतलब आधा होता है, तो 16 बटे आधा लिखना होगा, मतलब आपको यहां पे कितना लिखना होगा, तो 32 दिन। हमेशा यहां पर पूरे कार्य का समय लिखना है। तो अगर 50% कार्य 16 दिन में कर रहा है, पूरे कार्य को करने में ए, ए को 32 दिन लगेगा। बी जो है एक चौथाई काम को इतने दिन में करता है, तो पूरे काम को करने में 24 डिवाइडेड बाय एक चौथाई होगा, मतलब 4 ऊपर चला जाएगा, 96 डेज आएगा, ठीक। सी जो है तीन चौथाई काम को, अच्छा ठीक है, दोनों मिलकर, चलो ठीक है, दोनों मिलकर तीन चौथाई काम कितने दिन में करेंगे। तो देखिए इसका एलसीएम जो है वो वर्क माना जाता है। क्यों हम यहां पर एलसीएम को वर्क ले रहे हैं, देखिए इसलिए लेते हैं क्योंकि एफिशिएंसी को यहां पर आपको एक पूर्णांक चाहिए। अब यहां पर इन दोनों का एलसीएम कितना होगा, 96 हो जाएगा। जैसे ही मैंने 96 किया, इसका मतलब ए जो है एक दिन में 3 यूनिट काम कर रहा होगा, ये एफिशिएंसी हो गई। 96 डिवाइडेड बाय 32 करने पर 3 आ रहा है, और बी की एफिशिएंसी 96 डिवाइडेड बाय 1 करो, मतलब कि 96 करोगे तो 1 आएगा, मतलब एक दिन में बी एक यूनिट काम कर रहा है, 96 दिन में 96 काम करेगा। अब जब दोनों मिल जाएं, ए प्लस बी जब मिल जाए तो काम कितना होने लगेगा एक दिन में, 4 दिन, चार काम, 4 यूनिट काम होने लगेगा। और साथ में आपको पूछा गया दोनों मिलकर तीन चौथाई काम को कितने दिन में करेंगे। भाई ये तो पूरा काम है, आपको तीन चौथाई काम करना है। तीन चौथाई काम का मतलब 96 में तीन चौथाई, तो टाइम होता है भाई वर्क डिवाइडेड बाय एफिशिएंसी। तो काम जो करना है वो इसका तीन चौथाई काम करना है, ये आपका वर्क हो गया यानी कार्य हो गया। एफिशिएंसी कितनी है भाई, तो 4 की है, क्योंकि दोनों मिलकर काम कर रहे हैं, ठीक। चार गुने चार सोलह होता है, सोलह इसको छह बार कटेगा, मतलब छह इंटू तीन करने पर आपका अट्ठारह दिन यहां पर लगेंगे। अट्ठारह दिन में काम को पूरा कंप्लीट कर देंगे ये दोनों मिलकर, ठीक है। बात समझ में आ गई यहां तक कैसे हमको सॉल्व करना है, ठीक। बहुत सिंपल तरीका है और आसान तरीका है और बेस्ट तरीका है यहां पर, इस तरीके से आप इसको सॉल्व करिए एलसीएम अप्रोच से। चलिए तीसरा सवाल देखते हैं। ए बी जो है मिलकर, ए बी मिलकर किसी कार्य को करते हैं तो पंद्रह दिन लगता है। कितना दिन लगता है? ए बी मिलकर जब कार्य करते हैं तो पंद्रह दिन लगता है। बी सी मिलकर जब काम करते हैं तो दस दिन लगता है। ए सी मिल जाए तो काम जो है वो बारह दिन में कंप्लीट होता है। अब ए बी सी मिलकर कितने दिन में कार्य को पूरा करेंगे, यही पूछ रहा है। पंद्रह दिन ए बी, बी सी मिलकर दस दिन, ए सी मिलकर बारह दिन, तो तीनों मिल जाए तो कार्य कितने दिन में होगा ये आपको निकालना है। तो देखिए वर्क क्या होता है, इसका एलसीएम होता है, ये टाइम है जो कि डेज में दिया हुआ है। इन तीनों का एलसीएम देखते साथ समझ में आ रहा है साठ यूनिट होना चाहिए, ठीक है। एलसीएम में ये सारी चीजें हम सीख चुके हैं। एफिशिएंसी क्या होती है भाई, एफिशिएंसी होती है वर्क पर यूनिट टाइम। तो यहां पहले वाला जो देखोगे तो ए प्लस बी का कंबाइंड एफिशिएंसी आएगा तो साठ बटे पंद्रह कर लो, चार आ रहा है। ये ए प्लस बी की कंबाइंड एफिशिएंसी, यानी जब ए और बी मिल जाए तो एक दिन में चार चार यूनिट काम होगा। सेकेंड में बी सी का एफिशिएंसी आएगा, बी प्लस सी कर लो तो साठ डिवाइडेड बाय दस होगा तो छह यूनिट आएगा। तीसरे वाले में देखोगे बारह है तो C plus A, C plus A दोनों को जोड़ दोगे तो साठ डिवाइडेड बाय बारह करोगे तो पांच यूनिट आएगा, ठीक। यदि मैं इसको जोड़ दूं, तीनों को जोड़ दूं तो आप देख पा रहे होंगे ए दो बार है, बी भी दो बार है और सी भी दो बार। तो जैसे ही मैं इसको जोड़ू जोड़ू तो दो into A plus B plus C आएगा, ठीक, और दो into A plus B plus C कितना आ रहा है, तो चार प्लस पांच यानी कि चार प्लस छह दस हो गया, दस प्लस पांच पंद्रह आ गया। ये इनकी कंबाइंड एफिशिएंसी हो जाएगी, ठीक। अब देखिए यहां से आपको समझना होगा कि ये इनके कंबाइंड एफिशिएंसी का दुगना है, और आपसे पूछ रहा था कि तीनों मिलकर जब कार्य करें तो कितने दिन में कार्य होगा। तो टाइम जो होता है ये होता है भाई साठ divided by A plus B plus C का तीनों का एफिशिएंसी। जब A plus B plus C एक साथ काम करें तो काम जो करना है वो तो साठ यूनिट है, इतना हमने मान लिया था सिक्सटी यूनिट्स का कार्य। लेकिन जब A plus B plus C काम कर रहे हैं तो एक दिन में कितना काम हो रहा है, ये तो पंद्रह तो दो, दो A plus B plus C के बराबर है, मतलब A plus B plus C जो है वो पंद्रह बाय दो के बराबर होगा। यहां कितना आ जाएगा, पंद्रह बाय दो आएगा, दो मतलब ये ऊपर चला जाएगा। बात समझ में आ रही है? ये A plus B plus C का मान कितना हो जाएगा, आपको समझना होगा कि ये जो टू है ये यहां पर बट्टे में आएगा, डिवाइडेड बाय टू हो जाएगा, ठीक। तो ये पंद्रह बाय दो यहां ऊपर चला गया। तो अब इसको सॉल्व करिए, पंद्रह इसको चार बार कटेगा, मतलब आठ दिन में कार्य हो जाएगा। यहां तक समझ में आया कि नहीं आया? ठीक। अब आपको समझ में आने लगा होगा कि टाइम रिलेटेड क्वेश्चंस जब भी आ रहे हैं तो इस तरीके के सवाल को कैसे सॉल्व करना है, ये आपको समझ में आने लगा होगा। देखिए अब मैं आपसे ये पूछना चाहता हूं कि बताइए भैया ए अकेले इस कार्य को कितने दिन में पूरा करेगा। यदि मैं आपसे पूछूं ए अकेले इस कार्य को कितने दिन में करेगा तो आपका आंसर क्या होगा? ठीक, समझते हैं। देखिए अभी तक हमने जो निकाला वो ये A plus B plus C का कंबाइंड एफिशिएंसी था। यदि आपको एग्जाम में पूछा जाए टाइम ऑफ ए, तो ये हो जाएगा वर्क डिवाइडेड बाय, यही होगा कि नहीं होगा? क्योंकि देखिए जब आपको ए का समय निकालना है अकेले का, तो यहां पर वर्क आपका साठ यूनिट होगा और बटे में एफिशिएंसी जब डालोगे तो ए की एफिशिएंसी होनी चाहिए। ये जो है ये कितना है भाई, ये है आपका साढ़े सात, सेवन पॉइंट फाइव। किसकी efficiency, A plus B plus C की कंबाइंड। आपके पास बी प्लस सी की एफिशिएंसी है कि नहीं है, छह यूनिट की। तो ये जो बी प्लस सी है इसके जगह मैं छह डाल दूंगा तो ए की एफिशिएंसी जो है वो वन पॉइंट फाइव की होगी, ठीक। तो टाइम जब ए का निकालना है तो ये हो जाएगा साठ डिवाइडेड बाय वन पॉइंट फाइव, मतलब इसका जो वैल्यू है वो चालीस दिन हो जाएंगे। फोर्टी डेज में ये कार्य को पूरा कर लेगा ए अकेले, ठीक है। चालीस दिन में ए जो है पूरे कार्य को कंप्लीट कर देगा। तो इस तरीके से आप ए का भी निकाल सकते हैं, आप बी का भी निकाल सकते हैं, क्योंकि आपके पास ए प्लस सी है। आप बी ए प्लस बी डालोगे तो सी की एफिशिएंसी आ जाएगी। तो जिसका समय पूछा है उसका टाइम, मतलब कि उसका एफिशिएंसी आपको पता होना चाहिए, उसके बाद वर्क डिवाइडेड बाय एफिशिएंसी से इसका टाइम निकलता है, ठीक। यहां तक क्लियर? चलिए अगला सवाल दिया हुआ है, जॉन जो है आधे कार्य को तीन घंटे में करता है, जोई जो है आधे एक चौथाई of the remaining work, one fourth of the remaining work in one hour. George finishes the remaining work in five hours, how much time will it take for the three working together. देखिए जॉन किसी काम के एक आधे भाग को तीन घंटे में पूरा करता है, जोई जो है शेष कार्य को का एक चौथाई भाग को जो है वो एक घंटे में करता है। जॉर्ज जो है शेष काम को पांच घंटे में समाप्त कर देता है। यदि तीनों मिलकर कार्य करें तो कार्य जो है कितने दिन में संपन्न होगा। सिंपल सिंपल सी सवाल है। यहां पर सबसे पहले जॉन एक व्यक्ति, दूसरा जोई है, तीसरा जॉर्ज है, ठीक। अब देखिए यहां से आपको समझना होगा, यहां से जो टाइम दिया हुआ है डेज में, तो आधे काम को जो, जो, जॉन जो है वो तीन घंटे में करता है, तो पूरे काम को करने के लिए कितना समय लगेगा, छह घंटा लगेगा। चलिए डेज में नहीं है, आवर्स में, ठीक, इसको आवर्स में कर लेते हैं। अब देखिए यहां से मैं कुछ चीजों से आपसे डायरेक्टली लिखूंगा, क्योंकि अब ये तीसरा चौथा सवाल है जिसमें मैं इस तरीके की चीजों को यूज कर रहा हूं। तो आधे काम को तीन घंटे में, तो पूरे काम को तीन डिवाइडेड बाय आधा हो जाएगा, यानी कि छह घंटे में। ये अब आपको समझ में आने लगा होगा। अब देखिए शेष काम को यहां से थोड़ा सा चौकन्ना रहना है, रिमेनिंग वर्क का वन फोर्थ। जब आधा काम हो गया, जब आधा काम हो गया तो शेष काम कितना होगा, शेष काम भी आधा होगा, और इस आधे का एक चौथाई काम करने में जॉर्ज को एक घंटा लगता है, एक घंटा लगता है, तो पूरे काम को करने में कितना समय लगेगा, तो आपका जवाब होगा आठ घंटे लगेंगे। तो ये आठ घंटे में पूरे काम को कंप्लीट करेगा। क्लियर, यहां तक समझ में आ गई बात। अब देखिए आधा गया वैल्यू और यहां पे एक बटे आठ गया हिस्सा, ठीक है, तो आधा गया और एक बटा आठ हिस्सा भी गया, क्योंकि ये एक, एक आधे का एक चौथाई क्या होता है, तो एक बटा आठ होता है। मतलब अब इसके बाद शेष कितना बचा होगा, देखिए आधा गया प्लस वन बाय एट गया, मतलब आठ, यहां पर चार प्लस एक करोगे तो पांच बटा आठ हिस्सा कार्य हो चुका है। इसके बाद शेष कार्य को जो तीसरा व्यक्ति आता है जॉर्ज पांच घंटे में करता है, तो जॉर्ज पूरे काम को, यानी कि देखिए इसके बाद शेष कितना बचेगा, क्योंकि इतना कार्य हो गया तो अब शेष कितना बचा, तीन बटा आठ बचा कि नहीं, क्योंकि पूरा कार्य एक यूनिट होता है, एक यूनिट में पांच बटा आठ हटा दोगे तो इतना बचेगा। अब अगर जॉर्ज शेष कार्य को इतने समय में करता है तो पूरे काम को करने में पांच डिवाइडेड बाय तीन बाय आठ होगा, मतलब कि यहां पर तीन बाय आठ से अगर इसको बांटोगे तो आठ ऊपर मल्टीप्लाई हो जाएगा, मतलब जॉर्ज जो है पूरे कार्य को चालीस डिवाइडेड बाय तीन घंटे में पूरा करता है। ठीक, तो पहला स्टेप है कि आप यहां पर जब टाइम लिख रहे हैं तो टाइम उस टाइम को लिखें जो पूरे के पूरे कार्य को करने में जितना समय लग रहा है। अब यहां से हम आते हैं सेकेंड कॉलम में, तो सेकेंड कॉलम होता है वर्क, जो कि होता है इन तीनों का एलसीएम। अब आपको ये जानना होगा कि फ्रैक्शन का एलसीएम कैसे निकलता है, ये सारी चीजें हमने कवर करके रखा हुआ है कहां पे, तो हमने ये सारी चीजें डिस्कशन किया हुआ है एलसीएम में। तो जब यहां पर तीन वैल्यूज है जिसमें से एक फ्रैक्शन है, तो फ्रैक्शन का एलसीएम कैसे निकलता है, एलसीएम ऑफ न्यूमरेटर, यानी कि इन, इनके अंशों का लघुत्तम समापवर्तीय divided by HCF of denominator होता है, यानी कि बटा में आ जाता है इनका महत्तम समापवर्ती इनके हरों का, तो हर में तो एक ही आएगा। तो देखिए छह और आठ और यहां पर चालीस है तो एक सौ बीस मान लेते हैं इसका एलसीएम होगा, ठीक। एक सौ बीस यूनिट हमने मान लिया एलसीएम है, मतलब ए की एफिशिएंसी हो जाएगी, यानी जॉन की एफिशिएंसी हो जाएगी साठ, एक सौ बीस बटा बीस, छह, मतलब बीस यूनिट की एफिशिएंसी हो गई। एक सौ बीस बटा आठ करोगे तो पंद्रह यूनिट की एफिशिएंसी दूसरे व्यक्ति की, इससे एक सौ बीस बटा चालीस बटा तीन करोगे तो तीन इंटू तीन यानी नौ हो जाएगा। तो जब तीनों मिल जाएं तो तीनों मिल जाएंगे तो ये प्र, प्रत्येक की एफिशिएंसी यानी जॉन, जॉन की, जोई की और जॉर्ज का, तो तीनों को जोड़ देंगे तो यहां पर 44 यूनिट कार्य होने लगेगा एक दिन, मतलब कि एक घंटे में। टाइम होती है भाई वर्क डिवाइडेड बाय एफिशिएंसी, तो 120 यूनिट काम करना है जिसमें से एक एक घंटे में 44 यूनिट काम हो रहा है जब तीनों मिल गए हैं, तो यहाँ से डायरेक्टली आप उत्तर दे सकते हैं 11 बार कटेगा या 30 बार कटेगा, मतलब दो सही आठ बटे ग्यारह घंटे लगेंगे जब तीनों मिल जाए एक साथ काम करने लगे, तो डी ऑप्शन जो है सवाल का सही उत्तर होगा। ठीक है, चलिए आई होप ये सवाल भी आपको समझ में आया होगा। जब भी कभी आपको शेष कार्य कितने, मतलब कि कुछ भाग कार्य का दिया हुआ है कि कितने समय में हो रहा है, तो पहला काम है कि आप पूरे कार्य को कितने समय में हो रहा है ये निकालें। ऐसा हम इसलिए करते हैं क्योंकि भाई वर्क हमने लिया हुआ है इसका एलसीएम, तो जब एलसीएम ले रहे हैं तो अगर आप सपोज करिए यहाँ आधे कार्य का तीन घंटा दिया है, अगर आप तीन घंटा दे देंगे तो यहाँ पर आपका एलसीएम जो है वो भी आपका तीन, मतलब कि आधे कार्य का आएगा। ठीक है, तो यहाँ जो वैल्यू है, अगर यहाँ पर वर्क का पूरा यूनिट्स हमें चाहिए तो वो तभी संभव है जब हम टाइम पूरा कार्य करने का टाइम यहाँ पर लिखें, तभी जाकर जो वर्क निकल के आएगा वो पूरे कार्य को करने का वर्क आएगा। अगर यहाँ पर हम आधे समय आधे समय आधे समय लिख दे तो जो एलसीएम आएगा वो यहाँ पर आपका वर्क जो आएगा वो भी आधे समय का वर्क होगा, यानी कि पूरे समय का वर्क वो नहीं होगा, आधा वर्क होगा। ठीक है, तो इसलिए हमको यहाँ पर पहला स्टेप है कि आप पूरे कार्य का यहाँ पर लिखे वैल्यू, फिर एलसीएम निकालकर वर्क ले। A takes thrice as much time as B to do a work and C can finish the same work and twice as much time as C. A takes thrice as much time as B and twice as much time as C to finish a work. Working together, they can finish a work in 10 days. In how much time B can do the work alone? तो देखिए आपके पास यहाँ पर टाइम का एफिशिएंसी दिया हुआ है। ए बी जो है तीन गुना समय लेता है सी से और दुगना समय लेता है दिया हुआ है। साथ साथ कार्य करने में दस दिन लगता है, तो कार्य पूरा करने में बी को अकेले कितना समय लगेगा। तो देखिए टाइम जो लगता है ए को, ये दुगना है टाइम बी का, और ये टाइम जो लगता है सी का उसका तीन गुना है, ये आपको दिया हुआ है। अब रेशियो प्रोपोर्शन में हमने भरपूर मात्रा पे इस तरीके का सवाल किया है, ठीक, कि कभी भी आपको दिया हुआ है कि टाइम इस तरीके से है तो इसका रेशियो कैसे निकालना है। तो यहां से टाइम का रेशियो हो जाएगा टाइम ए डिवाइडेड बाय सिक्स अनुपात टाइम बी डिवाइडेड बाय तीन अनुपात टाइम सी डिवाइडेड बाय दो अनुपात। क्योंकि देखिए जब भी यहाँ पर अनुपात निकालना है तो बटा में आना चाहिए, वैल्यू मल्टीप्लीकेशन में एक एक होना चाहिए। तो इनका टाइम का रेशियो ये है। तो टाइम ऑफ ए अगर सपोज करिए time of A, time of B और टाइम ऑफ सी का जो अनुपात है वो छह अनुपात तीन अनुपात दो है। तो आपसे, आपको यहां से अगर मैं वर्क की बात करूं तो वर्क जो हो जाएगा वो इसका अट्ठारह बन जाएगा या छह मान सकते हैं। इसका मतलब एफिशिएंसी का जो अनुपात होगा वो छह बटा छह, मतलब कि यहां पर एक और यहां से तीन, छह बटा तीन करोगे तो दो और छह बटा दो करोगे तो तीन। ये इनके एफिशिएंसी का रेशियो है। ये क्या है? इनके एफिशिएंसी का रेशियो। तो देखिए इस तरीके के सवाल में पहले तो आपके पास एफिशिएंसी का रेशियो होना चाहिए। आप यहां से भी देख सकते थे कि टाइम का अनुपात इतना है तो एफिशिएंसी का अनुपात ए अनुपात बी अनुपात सी डायरेक्टली यदि आप निकालना चाहते हैं तो ए अनुपात बी अनुपात सी कुछ और नहीं होगा, डायरेक्टली इसके जो कोएफिशिएंट है वही हो जाएंगे भाई, क्योंकि ये व्युत्क्रमानुपाती होते हैं ये, ठीक। तो आपको डायरेक्टली ये देखना है कि वन बाय सिक्स अनुपात वन बाय थ्री अनुपात वन बाय टू कर लीजिए, क्योंकि एफिशिएंसी और टाइम जो है एक दूसरे के व्युत्क्रम अनुपात में होते हैं। एक बार हमने एफिशिएंसी का अनुपात निकालना है तो छह से मल्टीप्लाई कर लीजिए, एक अनुपात दो अनुपात तीन, ये हो जाएगा आपके एफिशिएंसी का अनुपात। तो एफिशिएंसी निकल गया यहाँ से। क्यों हम एफिशिएंसी निकाल रहे हैं उसके बारे में थोड़ा सा डिस्कशन कर लेते हैं, ठीक है। तो ये सारी चीजें जो थी, जितने भी चीजें मैंने की है वो केवल एफिशिएंसी निकालने का जो रेशियो था उसके लिए हम ये सारी चीजें कर रहे थे और बहुत आसानी से आप निकाल सकते हैं। या तो आप डायरेक्टली देख लीजिए इसके सामने जो वैल्यूज है वो एफिशिएंसी का रेशियो होगा क्योंकि टाइम मल्टीप्लाइड है, और अगर ये इक्वल आ रहा है तो टोटल वर्क के बराबर होगा, वहां से एफिशिएंसी का रेशियो एक दो तीन होगा। एफिशिएंसी का रेशियो निकल गया तो अब सवाल जो है वो आसान बन गया, क्योंकि देखिए आपको दिया हुआ क्या है, आपको दिया हुआ है कि तीनों मिलकर जो कार्य करते हैं वो दस दिन में हो जाता है। मतलब अगर मैं यहां ए बी सी को जोड़ दूं तो एक दिन में छह यूनिट काम होगा। कितना काम होगा? छह यूनिट काम होगा। ए बी सी मिलकर एक दिन में छह यूनिट काम कर रहे हैं, ठीक, क्योंकि अगर ए एक यूनिट, बी दो यूनिट, सी जो है तीन यूनिट काम कर रहा है, तो ए बी सी को जो कंबाइंड टाइम लगता है इसके बारे में इंफॉर्मेशन है दस दिन। तो मैं यहां से एफिशिएंसी मल्टीप्लाइड बाय टाइम करूं तो सिक्सटी यूनिट्स आ जाएगा हमारा कार्य। बात समझ में आ रही है? अब यहां पर जो एफिशिएंसी है और इसका जो टाइम है, इन दोनों को गुणा करने पर वर्क आ जाएगा। वर्क बराबर कितना है तो साठ यूनिट हो गया, क्योंकि यहां पर छह यूनिट कार्य हो रहा है, दस दिन में काम हो रहा है। टाइम बी का निकालना था तो साठ वर्क हो गया डिवाइडेड बाय बी की एफिशिएंसी दो है, दो से इसको डिवाइड करिए तो तीस आएगा। बात समझ में आई? एफिशिएंसी बी की निकालनी है तो बी के मतलब टाइम बी का निकालना है तो बी की एफिशिएंसी से वर्क को डिवाइड करोगे तो तीस डेज में, थर्टी डेज में कार्य कंप्लीट हो जाएगा। ए जो सवाल का सही उत्तर है। क्लियर? यहां तक बात समझ में आ गई? चलिए आगे बढ़ता हूं मैं यहां से। इसके बाद अगला सवाल लेते हैं। A can paint a house in thirty five days, B in twenty days, along with C they can do the job in ten days, then C alone can do the job. A जो है किसी घर की पेंटिंग जब करता है तो ए को जो समय लगता है वो है पैंतीस दिन। बी यदि काम करता है तो बी को कितना समय लगता है? बी को समय लगता है यहां पर बीस दिन। ठीक, सी को यदि मिला लें और तीनों मिलकर यहां पर कार्य करें तो तीनों मिलकर यानी अब ए बी सी इकट्ठा दिया हुआ है कि दस दिन लगता है। ठीक, तो यहां से इसका एलसीएम जो लग रहा है वो होगा 140 यूनिट्स का वर्क। ठीक, तो एफिशिएंसी की यदि मैं बात करूं तो एक सौ पैंतीस मतलब चालीस को, एक सौ चालीस को पैंतीस से डिवाइड करोगे तो चार यूनिट की एफिशिएंसी हो जाएगी ए की। एक सौ चालीस को बीस से डिवाइड करोगे तो यहाँ सात यूनिट की एफिशिएंसी हो जाएगी बी की। A plus B plus C की कंबाइंड एफिशिएंसी की बात करूं तो यहां से एक सौ चालीस डिवाइडेड बाय दस करोगे तो यहां चौदह आ जाएगा। सवाल में पूछ रहा था सी अकेले कितने समय में इस कार्य को करेगा, तो बहुत सिंपल है, क्योंकि देखिए हमारे पास ए का मान है कि ए एक दिन में कितना कार्य कर रहा है, बी का मान है कि बी एक दिन में कितना कार्य कर रहा है। आप लोग एफिशिएंसी में प्लस माइनस कर सकते हैं, वर्क में प्लस माइनस कर सकते हैं, टाइम में नहीं कर सकते। ए के जगह चार, बी के जगह सात डाल देंगे तो ग्यारह हो जाएगा, चार प्लस सात हो गया ग्यारह।
प्लस सी बराबर चौदह, मतलब सी एक दिन में तीन यूनिट काम कर रहा होगा तो टाइम जो सी को लगेगा वो हो जाएगा वर्क यानी 140 डिवाइडेड बाय तीन। तो बताइए भाई कितना आ जाएगा, यहां से आपका आएगा 46, यानी कि चार बार कटेगा, दो आ रहा है छह बार, टू बाय थ्री, ठीक है, 46 टू बाय थ्री सवाल का सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है, बी जो है सवाल का सही उत्तर है। चलिए आई होप ये सवाल आपको समझ में आया होगा। तो जिसका टाइम निकालना है उसका एफिशिएंसी होना चाहिए, वर्क होना चाहिए, वर्क डिवाइडेड बाय एफिशिएंसी करोगे तो आपको यहां से समझ में आ जाएगा कि आपका टाइम यानी कि कितना लग रहा है उस व्यक्ति को। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके स्क्रीन के ऊपर, यहां दिया हुआ A can do a piece of work in 10 days, B can do it in 12 days, they work together for 3 days and B leaves and A alone continues. 2 days after that C joins after work is completed in 2 more days. In how many days C can do the work if he works alone? देखिए इस सवाल में क्या दिया हुआ है, ए जो है किसी कार्य को 10 दिन में पूरा कर सकता है और बी वही कार्य को ब-, 12 दिनों में कर सकता है, ठीक है। अब वे दोनों मिलकर जो है 3 दिन में इस कार्य को कंप्लीट करते हैं, मतलब 3 दिन तक कार्य करते हैं, उसके बाद बी काम को छोड़ देता है, ए अकेले काम करता है इसके बाद, और उसके 2 दिन के बाद क्या होता है, सी आता है काम करने के लिए और आ जाता है, और साथ में 2 दिन में, 2 और दिन में कार्य पूरा हो जाता है। सी अकेले काम को कितने दिन में पूरा करेगा आपको बताना है। देखिए इस सवाल को करने के तरीके बहुत सारे हैं और मैं आपको यहाँ पे बेस्ट तरीका बताऊंगा कि विद इन बहुत जल्दी आप इसको कैसे सॉल्व कर सकते हैं। देखिए आपको बस ये समझना है कि वर्क जो होता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू टाइम होता है। कब? जब एफिशिएंसी कांस्टेंट है। क्योंकि देखिए ए जो है किसी कार्य को कितने दिन में करता है, 10 दिन में करता है। बी जो है किसी कार्य को कितने दिन में करता है, तो 12 दिन में करता है। They work together for 3 days, मतलब 3 दिन के लिए कार्य हुआ, फिर बी कार्य को छोड़कर चला गया। मतलब समझिए कि बी जो है कितने दिन के लिए काम किया, तो बी केवल 3 डेज के लिए काम किया। इसके 2 दिन के बाद ए अकेले काम करेगा, मतलब ए कुल 5 दिनों के लिए काम करेगा। क्या आपको यहां तक मेरी बात समझ में आ गई? मैं ये कह रहा हूं कि बी जो है और ए है दोनों मिलकर 3 दिन के लिए काम करते हैं। 3 दिन के लिए काम करने का मतलब यह है कि यहां पर बी जो है इसके बाद अगर छोड़ के चला गया, मतलब बी जो है केवल 3 दिनों के लिए कार्य किया। ए जो है इसके बाद 2 दिन और कार्य करता है अकेले, मतलब यहां पर ए जो है अभी तक के 5 दिनों में कार्य कर रहा होगा, यानी ए जो है टोटल टाइम 5 दिन के लिए काम किया होगा। अब क्योंकि वर्क जो है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू टाइम होता है, तो अगर मैं आपसे पूछूं कि काम कितना हो गया अभी तक, तो वर्क जो ए ने किया प्लस वर्क जो बी ने किया, उसका हिस्सा यदि मैं निकालने की बात करूं तो 3 दिनों के लिए काम करता है बी, जिसमें से बी जो है पूरे कार्य को 12 दिन में करता है, तो 3/12 इतना कार्य हो गया होगा, मतलब एक चौथाई कार्य, 1/4 कार्य, ठीक है। मतलब बी ने एक चौथाई काम तो अकेला बी ने ही कंप्लीट कर दिया था। और ए की यदि मैं बात करूं तो 5 दिन में ए जो है कार्य कर रहा है और साथ में ए पूरे कार्य को 10 दिन में पूरा करता है, मतलब पांच बटा दस, पांच बटे दस कार्य ए, ए ने कर लिया होगा, मतलब आधा कार्य ए ने कर लिया और एक चौथाई कार्य बी ने कर दिया। दोनों को यदि सॉल्व करें तो 4 एलसीएम आएगा, 1 प्लस यहां 2 होगा, 3 चौथाई कार्य हो गया।
मतलब अभी तक के तीन चौथाई कार्य हो गया, तो कार्य बचा कितना? अगर तीन चौथाई कार्य हो गया तो एक चौथाई कार्य बचा होगा। और इस एक चौथाई कार्य को ए प्लस सी जब मिलकर कर रहे हैं, क्योंकि अब सी भी आ जाता है, सी भी आ जाता है तो कार्य कितने दिन में पूरा हो जाता है? दो और दिन में, मतलब दो दिन लगते हैं। मतलब ए और सी पूरे कार्य को करने में कितना समय लगेगा? देखिए यहां तक आपको समझना होगा, तीन दिन बी कार्य करेगा, पांच दिन ए कार्य करेगा, तो यहां पर एक आधा और एक चौथाई कार्य हो गया था, तीन चौथाई कार्य हो गया। रिमेनिंग कार्य अब कितना बचा? एक चौथाई बचा। एक चौथाई को काम करने में ए और सी को दो दिन लग रहा है, मतलब ए और सी को कंबाइंड कार्य करने में कितना दिन लगता है? ए और सी को कंबाइंड कार्य करने में कितना दिन लगेगा? अगर एक चौथाई कार्य को दो दिन में कर रहे हैं तो पूरे कार्य को आठ दिन में करेंगे। बस यहीं से आपका क्वेश्चन सॉल्व होना चालू हो जाएगा, क्योंकि ए जो है पूरे कार्य को दस दिन में करता है, बी जो है पूरे कार्य को बारह दिन में करता है, और ए और सी मिल जाए तो पूरे कार्य को ये लोग मिलकर कितने दिन में? आठ दिन में करते हैं। ठीक, इसकी वैसे कोई आवश्यकता नहीं है क्योंकि आपके पास ए और सी का इंफॉर्मेशन है, इसी से आपका जो है सॉल्व हो जाएगा सवाल। क्योंकि अगर मैं ये दोनों इंफॉर्मेशन को यूज करूं तो चालीस यूनिट कार्य हो जाएगा, मतलब ए एक दिन में चार यूनिट कार्य कर रहा है। अगर मैं इन दोनों को जोड़, मतलब ए और सी की एफिशिएंसी की बात करूं तो चालीस डिवाइडेड बाय आठ करोगे तो पांच यूनिट की एफिशिएंसी आएगी ए प्लस सी की। अब क्योंकि आपसे पूछा जा रहा है सी अकेले पूरे कार्य को कितने दिन में करेगा, तो आप ए के जगह पे यहां पर चार डाल सकते हैं, क्योंकि ए की एफिशिएंसी चार है, मतलब सी की एफिशिएंसी हो जाएगी एक यूनिट। अब टाइम होता है भाई वर्क डिवाइडेड बाय एफिशिएंसी, चालीस यूनिट कार्य करना है जिसमें से सी की एफिशिएंसी एक है, मतलब फोर्टी डेज में कार्य हो जाएगा। ठीक है, बात समझ में आ गई। तो देखिए Time and work के क्वेश्चंस कभी-कभी लगता है कि कैलकुलेटिव है, लेकिन कैलकुलेटिव नहीं है, क्योंकि आप यहाँ पे डायरेक्टली फ्रैक्शनल वैल्यू निकाल सकते हैं कि कितना कितना कार्य हुआ। शेष कार्य को ए और सी दो दिन में कर रहे हैं तो पूरे कार्य को आठ दिन में करेंगे। यहां से आपको समझना होगा कि सी जो है इसकी एफिशिएंसी एक है और कार्य अगर चालीस करना है तो एक सी को करने में चालीस दिन लगेगा। ठीक, अगला सवाल देखते हैं इसके बाद, नेक्स्ट क्वेश्चन। याद हुआ A B working separately can do a piece of work in ten days thirty days. If they work alternatively with A working together then work would be completed in. A अलग अलग जब काम करते हैं तो दस दिन और तीस दिन में कार्य होता है। यदि वे एक दिन छोड़कर एक दिन काम करें और ए पहले दिन कार्य करे तो कार्य कितने दिन में पूरा होगा, ये आपको निकालना है। ऑल्टरनेट डेज वाला क्वेश्चन है, ये कौन सा सवाल है? ऑल्टरनेट डेज वाला। तो देखिए ऑल्टरनेट डेज में पहले इस तरीके के सवाल आया करते थे, अब जो है पैटर्न चेंज हो गया। तो पहले नए पैटर्न को समझने के पहले पुराने पैटर्न को समझ लीजिए, फिर नए पैटर्न जो अभी जो लेटेस्ट पैटर्न में SSC जिस तरीके के सवाल पूछ रहा है वो भी मैं आपको करवाऊंगा। एक सवाल प्रीवियस ईयर का देखेंगे, एक हमने जो क्रिएट किया वो सवाल भी देखेंगे। ठीक है, तो पहले तो समझिए कि पुराने जमाने में जो सवाल आते थे वो आते कैसे थे, इससे आपका थोड़ा है कॉन्सेप्ट क्लियर होगा। फिर अभी लेटेस्ट पैटर्न में जो क्वेश्चन आ रहा है उससे रिलेटेड भी क्वेश्चंस मैं आपको कराऊंगा। तो पहले ये समझिए यहां पर कि ए जो है किसी कार्य को दस दिन में पूरा करता है, डेज।
बी जो है इसी कार्य को 30 डेज में पूरा करता है। तो अगर मैं इन दोनों का एलसीएम ले लूं तो 30 आएगा, ये हमारा वर्क बन गया, ठीक, ये हमारा वर्क बन गया। तो एफिशिएंसी की बात करूं तो 30 डिवाइडेड बाय 10 करोगे 3 आएगा, ये हो गई ए की एफिशिएंसी। 30 डिवाइडेड बाय 30 करोगे तो एक की एफिशिएंसी हो गई बी की, ठीक। अब लेकिन यहां से आपको समझना है कि ऑल्टरनेट डेज में कार्य हो रहा है, दोनों मिलकर कार्य नहीं कर रहे। पहले दिन ए कार्य करेगा, दूसरे दिन बी कार्य करेगा, तीसरे दिन फिर ए आएगा, चौथे दिन फिर बी आएगा, पांचवें दिन ए बी ए बी, इस तरीके से कार्य होगा, ठीक। तो आपको यह समझना है कि यहां से ऑल्टरनेट डेज की जब बात हो रही है तो पहले दिन ए आता है फर्स्ट डे, मतलब कि विषम दिनों में ए कार्य करेगा और ए जो है जब जब आता है तो 3 यूनिट कार्य करके चला जाता है। सेकेंड डे जो है बी आता है, बी जब जब आता है तो 1 यूनिट कार्य करके चला जाता है। मतलब देखिए हर एक दिन अलग-अलग कार्य हो रहा है, लेकिन अगर हर 2 दिन का अगर हम एक साइकिल बना लें तो हर 2 दिन में बराबर कार्य होगा। तो हम इस तरीके के पैटर्न के क्वेश्चन में 2 दिन को बना देते हैं एक साइकिल, और एक साइकिल में 4 यूनिट काम हो रहा है और एक साइकिल में कार्य जो है वो सेम रहेगा। तो अब हम दिन नहीं गिनेंगे, अब हम साइकिल गिनेंगे कितने साइकिल कंप्लीट हो रहे हैं, क्योंकि हर साइकिल में यानी हर 2 दिन में कार्य जो है वो 4 यूनिट हो रहा है। अब अगर 4 यूनिट कार्य हो रहा है दो एक साइकिल में, तो इसको मैं क्या करूंगा, बटा 4 कर दूंगा, 30 बटा 4, तो सात एल सी, सात जो है आपका पूरी तरह से कटेगा और आधा रिमाइंडर बच रहा है, मतलब कि 2 बटा 4। तो जब 7 दिखा तो मैं ये कहूंगा कि 7 साइकिल कंप्लीट हो जाएगा, मतलब 7 साइकिल, जब 7 साइकिल की बात हो रही है, ठीक, एक साइकिल में 4 यूनिट काम था, 7 साइकिल में 28 यूनिट कार्य हो जाएगा और दिन जो गुजर जाएंगे यहां पर 14 दिन गुजर जाएंगे, ठीक। अब इसके बाद एक एक करके आपको गिनना होगा कि कितना कार्य हमें करना है और कितना कार्य बचा हुआ है। मतलब देखिए इसके बाद फिफ्टींथ डे की जब मैं बात करूं तो फिफ्टींथ डे में क्या होने वाला है, कितने लोग, मतलब ए आने वाला है तो ए एक दिन में 3 यूनिट काम करता है, लेकिन क्या हमारे पास 3 यूनिट काम बचा हुआ है? हमारे पास तो बस 2 यूनिट कार्य बचा हुआ है, क्योंकि टोटल काम आपको 30 यूनिट का करना था और 28 यूनिट कार्य हो चुका है। मतलब ये जो 15वां दिन है पूरा नहीं होगा, इसका केवल 2/3 हिस्सा ही कंज्यूम होगा, क्योंकि टाइम होता है वर्क डिवाइडेड बाय एफिशिएंसी। 15वें दिन की एफिशिएंसी है 3 यूनिट की, क्योंकि एक दिन में 3 यूनिट कार्य होना है, लेकिन कार्य जो बचा है वो तो केवल 2 यूनिट बचा है, क्योंकि 28 में 2 जोड़ने पर 30 बन जाता है। मतलब 14 सही, क्योंकि 14 दिन पूरे के पूरे हो जाएंगे, आखिरी दिन का केवल 2/3 हिस्सा यूज होगा, तो 14 सही 2/3 हिस्सा आपका कार्य। इस तरीके से आपको सॉल्व करना है ऑल्टरनेट डेज के सवाल। एक और सवाल लेता हूं इस पैटर्न का, फिर मैं आपको बताऊंगा कि लेटेस्ट पैटर्न के सवाल कैसे बन रहे हैं, ठीक है। तो इस सवाल में देखिए क्या है, ABC working separately can do a piece of work in 30, 45 and 60 days respectively. If they worked for a, a day alternatively, B beginning followed by C and A respectively, then the work will be completed in. ABC जो है अलग-अलग कर, काम करते हुए किसी कार्य को क्रमशः 30 दिन, 45 दिन और 60 दिन में पूरा कर सकते हैं। यदि वे एक दिन छोड़कर एक दिन काम करते हैं, बी पहले दिन आता है और कार्य करने के बाद उसके बाद सी आता है, उसके बाद ए आता है, तो कार्य कितने दिन में पूरा होगा आपको बताना है। तो देखिए सबसे पहली बात ए बी सी के ऊपर इंफॉर्मेशन दिया हुआ है कि ये 30 दिन में कार्य करता है और ये 45 दिन में और ये 60 दिन में। तो ज-, जैसे ही मैं एलसीएम लूंगा तो वर्क का एलसीएम यहां से आ जाएगा 180 का, ठीक है, इन तीनों नंबर्स का एलसीएम हो गया। मतलब ए एक दिन में जब जब काम करेगा तो 180/3 यानी कि 6 यूनिट काम करेगा। बी की बात करूं तो 180/45 मतलब 4 यूनिट, सी की बात करूं तो 180/60 मतलब कि 3 यूनिट काम करेगा। मतलब अब समझिए यहां से कार्य हो कैसे रहा है। पहले दिन आता है बी, दूसरे दिन आता है ए, तीसरे दिन आता है सी, मतलब पहला दूसरा तीसरे दिन में अलग अलग कार्य होगा। अच्छा, बी फिर सी फिर ए है, दूसरे दिन कौन आता है, सी आता है फिर ए आता है। तो बी जब जब आएगा तो 4 यूनिट काम करेगा कि नहीं, ठीक, और ए जब जब आएगा, सॉरी सी जब जब आएगा तो 3 यूनिट काम करेगा, और इसके बाद ए जब जब आएगा तो 6 यूनिट काम होगा। मतलब देखिए हर दिन अलग काम हो रहा है, लेकिन 3 दिनों में जो कार्य हो रहा है, 3 डेज का कार्य जो है वो कांस्टेंट है। 3 दिनों को एक साइकिल मान लेते हैं और तीनों को जोड़ोगे तो 13 यूनिट काम होगा। यहां तक समझ में आ गई। अब यहां से क्या करेंगे, मैंने आपको बताया है कि आप साइकिल पहले कंप्लीट कितने हो रहे हैं वो देख लीजिए। उसके लिए क्या करना होगा, जो कार्य है उसको हम 13 से बांट देंगे। जैसे आप इसको 13 से काट बांटोगे तो 13 बार पूरा कटेगा 169 से, शेषफल 11/13 बच जाएगा, ठीक। मतलब 13 साइकिल पूरा हो जाएंगे, और जैसे ही 13 साइकिल पूरा हुआ तो कार्य जो है वो यहां पर भी 13 गुना, मतलब 169 यूनिट का काम हो गया, और टाइम जो गुजर गया वो 39 यूनिट्स गुजर गए, 39 डेज गुजर गए। इसके बाद एक एक दिन काउंट करना होगा, क्योंकि इसके बाद जो आएगा वो बी आएगा काम करने के लिए, क्योंकि साइकिल कंप्लीट हो गया तो B C A B C A इस तरीके से 13 बार आ गए सारे लोग। फोर्टीन्थ वाले साइकिल में बी पहले आएगा, तो फोर्टियथ डे की यदि मैं बात करूं, 40वें दिन की यदि मैं बात करूं, तो काम 4 होना है, 4 यूनिट काम हो सकता है, 173 यूनिट काम हो जाएगा, क्योंकि यहां पर आपको काम जो है 180 करना है, तो 40वां दिन पूरा हो जाएगा। फोर्टी फर्स्ट डे में सी आएगा तो सी 3 यूनिट काम करने आएगा, तो 3 यूनिट अगर मैं इसमें 3 जोड़ दूं, 3 जोड़ने पर 176 होता है, काम इतना है हमारे पास क्योंकि 180 यूनिट तक जाना है, तो 41 डे जो है ये भी कंप्लीट हो जाएगा 176, क्लियर। इसके बाद वाला दिन पूरा नहीं हो पाएगा क्योंकि यहां पर अब आपके पास केवल प्लस 4 यूनिट काम बचा हुआ है, और काम करने कौन आ रहा है, तो काम करने के लिए ए आ रहा है, और ए एक दिन में 6 यूनिट काम करता है, और आप यहां पे देख पा रहे हैं कि 6 यूनिट काम बचा ही नहीं है, तो टाइम जो लगेगा इसके बाद वाले दिन में वो 4/6 टाइम लगेगा, मतलब कि 2/3, ठीक, 2/3, मतलब कि 41 डेज तो पूरा हो जाएगा, तो 41 और 2/3 डेज और लगेगा क्योंकि आखिरी वाले दिन में केवल 2/3 डेज लगेगा। क्लियर है, यहां तक बात समझ में आ गई। चलिए आगे बढ़ते हैं। To do a certain work, A and B work on alternate days, B beginning the work on the first day. A can finish the work alone in 48 days. If the work gets completed in 11 1 by 3 days, then B alone can complete 4 times the same work in.
ये अब लेटेस्ट पैटर्न का क्वेश्चन है। ये सवाल मैंने डायरेक्टली लिया है आपके प्रीवियस ईयर के सवाल से, ठीक है। एक सवाल मैंने बनाया है ऐसा ही, ठीक है, पहले इसको समझ लीजिए, इसके बाद वाला जो सवाल जो मैंने बनाया उसको एक बार खुद से बनाने की कोशिश भी करिएगा। मैं यहाँ सॉल्यूशन दोनों का बताऊंगा। तो देखिए समझिए यहां पर दिया क्या है, ऑल्टरनेट डेज के ऊपर यानी वैकल्पिक दिनों पे जब कार्य हो रहा है उसके ऊपर लेटेस्ट पैटर्न SSC में इस तरीके का सवाल पूछ रहा है। एक निश्चित काम को पूरा करने के लिए ए और बी, ठीक है, बारी बारी से एक एक दिन काम करते हैं, जिसमें बी पहले दिन काम करने आता है, ए अकेले किसी कार्य को 48 दिन में पूरा कर सकता है। अगर वह 11 सही काम जो है 11 सही 1/3 दिनों में पूरा हुआ तो बी अकेले काम को चार गुने काम को कितने दिन में पूरा करेगा, ये आपको चाहिए, ठीक। देखिए समझिए यहां पर कैसे सॉल्व करेंगे इसको। बात समझिए यहां से कि बी ने पहले काम करना स्टार्ट किया था और एक दिन छोड़ के एक दिन काम हो रहा है, मतलब बी आएगा फिर ए आएगा, फिर बी आएगा फिर ए आएगा, फिर बी आएगा फिर ए आएगा, इस तरीके से काम होता रहेगा। और जब इस तरीके से काम गिना जा रहा है तो एक दिन एक दिन एक दिन एक दिन एक दिन एक दिन इस तरीके से काम गिना जा रहा है। मतलब देखिए दो दिन में जब बात होती है, जब दो दिन की बात होती है तो एक दिन बी आएगा एक दिन ए आएगा। अगर चार दिन की बात होती है तो एक दिन बी आएगा एक दिन ए आएगा। लेकिन टाइम यदि आप देखें तो 11 सही 1/3 दिन हो रहा है काम। मतलब समझिए यहां से कि 11 सही 1/3 दिन का मतलब क्या होता है कि अगर मैं इसको देखूं तो अगर ये 12 दिन होते तो 6 दिन बी आता और 6 दिन ए आता। क्योंकि बी पहले आ रहा है तो बी के 6 दिन तो पूरे हो गए होंगे, लेकिन ए जो है ये रिमेनिंग वाले जो बचा हुआ है 5, क्योंकि देखिए 11 सही 1/3 है तो 11 सही 1/3 में ए जो है वो remaining five by five one by three days में आएगा, क्योंकि 6 डेज इसका पूरा कंप्लीट नहीं हो रहा, मतलब ये five one by three days के लिए ही काम करेगा। यहां तक समझ में आई? क्योंकि देखिए टोटल कार्य जो वो 11 दिन में हो रहा है। अगर 2 दिन के लिए कार्य होता तो बी पहले दिन और ए दूसरे दिन आता, 4 दिन के लिए काम होता तो बी ए दोनों का दो दो दिन होता, लेकिन क्योंकि ये इवन नंबर कंप्लीट नहीं हुआ तो 6 दिन जो है बी का तो कंप्लीट हो जाएगा, ए का केवल five one by three days complete होगा। फाइव वन बाई थ्री का मतलब क्या होता है, इसको यदि सॉल्व करें तो फाइव वन बाई थ्री का मतलब होता है 15 प्लस 1 मतलब 16/3, इतना नहीं, ठीक। मतलब अगर देखा जाए तो ए जो है 16/3 दिन काम कर रहा है, ए इतने दिन काम कर रहा है, ठीक। अब देखिए वर्क जो ए ने किया वो कितना होगा, ए जो है पूरे काम को 48 दिन में करता है और यहां पे 16/3 दिन उसने कार्य किया, मतलब कि ए जो है 16/3 डिवाइडेड बाय 48 इतना यूनिट कार्य करेगा कि नहीं, क्योंकि देखिए वर्क जो है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू टाइम होता है। पूरे काम को करने में 48 दिन लगता है और वो यहां पर 16/3 दिन कार्य कर रहा है, मतलब इतना हिस्सा कार्य का वो कंप्लीट कर दिया होगा। इतना हिस्सा कार्य का मतलब कितना हो गया, 16 से 3 बार कटेगा, मतलब 1/9 हिस्सा जो है वो एरा ए कार्य को करेगा। मतलब बी जो है कार्य का कितना हिस्सा करेगा, देखिए 9 में से एक कार्य अगर ए कर रहा है मतलब 8/9 हिस्सा जो है वो बी करेगा। यहां तक समझ में आ गया।
वर्क का आठ बटे नौ हिस्सा जो है वो बी करेगा और बी जो है इतने कार्य को करने के लिए छह दिन लगता है इसको। मतलब समझिए यहां से बी को वर्क का आठ बटे नौ हिस्सा करने में, आठ बटे नौ हिस्सा करने में छह दिन लगता है, तो बी को पूरा कार्य करने में कितना दिन लगेगा, छह आठ बटे नौ। ये वाला बात समझ में आया कि नहीं? क्योंकि ये इसी से तो हमने इस वीडियो की शुरुआत की थी कि अगर छह दिन में, छह दिन में बी जो है वो कार्य का इतना हिस्सा कर रहा है तो पूरा कार्य करने में जो बी को समय लगेगा वो छह बटे इस फ्रैक्शन को डिवाइड कर देना होगा, ठीक। मतलब बी को पूरा कार्य करने में कितना समय लगेगा, तो six by eight multiplied by nine. लेकिन सवाल में दिया हुआ है कि बी अकेले उसी काम का चार गुने कार्य को कितने दिन में करेगा। मतलब अगर उतना ही कार्य करना होता तो इतना टाइम लगता, बट इस काम का चार गुने कार्य करना है और हम ये बात जानते हैं कि वर्क जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू टाइम होता है। तो अगर आप चार गुने कार्य को कर रहे हैं तो जो समय लग रहा है, इतना समय लग रहा है, इसका भी चार गुने समय लगेगा, मतलब इसमें आप चार गुना कर दीजिए। तो यहां से आपको समझना होगा, चार से इसको मैं काटूं तो दो बार कटेगा, दो से काटूं छह को तीन बार, मतलब यहां पे सत्ताईस दिन में कार्य पूरा कंप्लीट हो जाएगा, सत्ताईस दिन। बात समझ पाए? ठीक। तो यहां पे हम क्या कर रहे हैं, पहले देख रहे हैं दिन में कितना हो रहा है, फिर हमने देखा ए इतना कार्य, ए इतने दिन कार्य किया, तो कार्य का कितना हिस्सा ए ने किया, एक बटा नौ। इससे समझ में आया बी ने इतना कार्य किया है और बी ने इतने कार्य को करने के लिए कितना दिन लिया, छह दिन लिया, मतलब बी पूरे कार्य को छह डिवाइडेड बाय आठ बटे नौ हिस्से में करे, लेकिन पूरा कार्य का चार गुना कार्य करना है तो इसलिए यहां पर मैंने एक बार चार मल्टीप्लाई कर दिया। ये बहुत ही बेहतरीन तरीका है, बहुत ही तेजी से आप इससे सॉल्व कर सकते हैं और ऑल्टरनेट डेज के ऊपर यहां पर इस पैटर्न का सवाल आपके एग्जाम में आ रहा है। अब एक सवाल देखिए यहां पर जो मैंने क्रिएट किया है, यहां पर आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। ए और B work on alternate days, A beginning the work on the first day, B finish the work, B can alone finish the work on 108 days. If they work, if the work gets completed in 13 3 by 4 days, A can alone finish 42 6 by 7 percentage of the work, same work in how many days? तो देखिए इस सवाल को आप खुद से लगाने की कोशिश करिए, सेम सवाल है, बस यहां दिया हुआ है ए और बी जो है बारी बारी से एक एक दिन कार्य करते हैं। ए पहले दिन आता है, फिर बी दूसरे दिन आता है। बी को पूरा कार्य करने में 108 दिन लगते हैं, 108 डेज, ठीक। और अगर वह काम जो है वो इतने दिन में पूरा हो गया तो समझिए यहां से ए पहले आता है, बी बाद में आता है। तो अगर दो दिन काम होगा तो ये एक दिन, ये एक दिन रहेगा, चार दिन काम होगा तो ये दो दिन, ये दो दिन रहेगा। लेकिन कार्य कितने दिन चला, thirteen three by four days चला। अगर ये पूरा का पूरा चौदह दिन चलता तो सात दिन तो ए के होते क्योंकि ए पहले आ रहा है। तो ऑड वाला फैक्टर में जो बच गया वो उतने दिन कार्य कौन करेगा, बी करेगा। मतलब बी जो है छह सही तीन बटा चार दिन कार्य करेगा, क्योंकि कार्य चौदह दिन नहीं चला, कार्य चला तेरह सही तीन बटा चार दिन, ठीक। तो बी ने इतने दिन काम किया होगा। इतने दिन का मतलब क्या होता है, इतने दिन का मतलब होता है, अगर इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई करें तो छह चौक चौबीस आएगा, चौबीस प्लस तीन करोगे तो सत्ताईस बटे चार दिन। इतने दिन बी काम कर रहा है, मतलब वर्क डन बाय बी कितना हो गया, सत्ताईस बटे चार दिन काम कर रहा है और बी को पूरा कार्य करने में 108 दिन लगता है, 108 दिन लगता है, तो मैं यहाँ 108 से डिवाइड कर लेता हूं। तो कार्य का इतना हिस्सा बी करेगा, इतना हिस्से का मतलब कितना हो गया बताइए, 27 को ये चार बार काटेगा, मतलब एक बटा सोलह हिस्सा जो है वो अकेला बी कर रहा है। तो इसका मतलब ए ने कितना कार्य किया होगा, ए ने अगर एक बटे सोलह हिस्सा एक ए, मतलब बी ने कार्य किया तो शेष जो बचेगा मतलब कितना, पंद्रह बटे सोलह हिस्सा जो है ये ए करेगा, और ए को इतना कार्य करने में सात दिन लग रहा है, ठीक, ए को इतना कार्य करने में सात दिन लग रहा है, मतलब यहां से अब आपका सॉल्व हो जाएगा क्वेश्चन कि अगर पंद्रह बटे सोलह दिन में ए कार्य कर रहा है इतना, तो ए को पूरा कार्य करने में सात डिवाइडेड बाय पंद्रह बाय सोलह लगेगा, और पंद्रह बाय सोलह मतलब सोलह यहां ऊपर चला जाएगा। लेकिन सवाल में दिया था कि इतना कार्य करने में, इतना प्रतिशत कार्य करने में कितना दिन लगेगा, तो आप खुद बताइए कि आ, इसका मतलब क्या होता है। देखिए फ्रैक्शनल वैल्यू में मैंने आपको बता के रखा है fourteen two by seven percentage का मतलब होता है एक बटा सात, यही होता है। तो अगर यहां पर आप देख पा रहे हैं इसका तीन गुना हुआ, क्योंकि forty two six by seven है जो कि इसका तीन गुना है, तो यहां से जो कार्य होगा ये भी थ्री बाय सेवन हो जाएगा। मतलब आपको कार्य इतना नहीं करना है, आपको कार्य का तीन बटा सात हिस्सा करना है। तो ये तो पूरा कार्य है, आपको केवल कार्य का तीन बटा सात हिस्सा करना है, तो यहां पर तीन बटा सात से इसको एक बार बांट लेते हैं। तो अब ये कैलकुलेट हो जाएगा, सात से सात कट गया, तीन से काटोगे तो पांच बार कटेगा, तो सोलह बटे पांच दिन में पूरा कार्य हो रहा है, मतलब तीन सही एक बटा पांच दिन, ठीक। तो तीन सही एक बटा पांच यानी कि ए जो है सवाल का सही उत्तर है। आशा करता हूं इस तरीके के पैटर्न का क्वेश्चन यदि आपको दिख जाए एग्जाम में तो आप इसको अच्छे से सॉल्व कर लेंगे फटाफट, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। A can do a work in 36 days, B in 12 days. If they work together for 3 days, then what fraction of the work is left out? A ने किसी काम का काम को जो है 36 दिन में पूरा कर सकता है, बी जो है 12 दिन में। यदि वे दोनों साथ काम करते हैं तीन दिन तक, तो काम का कितना भाग बचा हुआ है ये बताना है। तो देखिए अगर सपोज करिए कि यहां पर 36 दिन में ए काम करता है, तीन दिन के लिए काम हुआ, तो work done by A plus work done by B की बात करें तो तीन दिन कार्य करता है पूरा कार्य को 36 दिन, मतलब कि तीन बटा छत्तीस इतना हिस्सा कार्य ए करेगा कि नहीं, क्योंकि देखिए सिंपल सी बात है, work directly proportional to time होता है। तो पूरे कार्य को ए को करने में 36 दिन लग रहा है, मतलब 36 यूनिट कार्य अगर होगा उसमें से तीन यूनिट कार्य जो है वो ए कर पाएगा। साथ में बी की बात करें तो बी भी तीन दिन कार्य कर रहा है, जिसमें से अगर वो बारह दिन लेता है पूरा कार्य करने के लिए, तो कार्य जो टोटल हो जाएगा इतना फ्रैक्शन कार्य हो जाएगा, ठीक। इसको सॉल्व करते हैं तो तीन बारह से काटेगा ये, ये चार से कटेगा, मतलब एक बटे बारह हिस्सा प्लस एक बटे चार हिस्सा, ठीक। तो बारह एलसीएम हो जाएगा, यहाँ एक प्लस तीन, एक प्लस तीन करोगे तो चार आ जाएगा, मतलब वैल्यू जो है वो एक बटा तीन हिस्सा जो है इतना कार्य। तो एक बटे तीन क्या है, एक बटे तीन कार्य इन दोनों ने मिलकर किया, एक बटे तीन कार्य इन दोनों ने मिलकर किया। What fraction of the work is left out निकालना है, मतलब कितना कार्य बचा हुआ है निकालना है। तो पूरे कार्य में one minus one by three इतना कार्य तो हो गया, तो वर्क जो रिमेनिंग है, शेष कार्य हम जब निकालेंगे, ठीक, तो शेष कार्य कैसे निकलता है, एक में इतने भाग को माइनस करने से, मतलब दो तिहाई हिस्सा कार्य का बचा हुआ है, तो इतने कार्य को जो है बचा हुआ है शेष भाग, ठीक है। तो समझ में आया यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, directly work directly proportional to time होता है। तो एक बटे बारह हिस्सा जो है वो तो ए अकेला कर गया, एक चौथाई हिस्सा जो है वो बी कर गया। तो एक बटे बारह प्लस एक बटे चार करोगे तो वैल्यू आ जाएगा चार बटे बारह, और चार बटे बारह का मतलब एक तिहाई, एक तिहाई कार्य हो गया। तो शेष कितना बचेगा, दो तिहाई कार्य बचेगा। तो ए जो है सवाल का सही उत्तर। चलिए अगला सवाल है, A can complete a work in 32 days, B in 36 days, C in 46। All of them started work. A, A leave after 8 days, B left one more day after it. In how many days C will complete the remaining work? देखिए बहुत सिंपल तरीके से मैं आपको ये चीज समझाऊंगा। 32 दिन में ए पूरे कार्य को करता है, 36 दिन में बी करता है और, अ, 46 दिन में इसको सी पूरा करता है। ये सभी मिलकर शुरू करते हैं, लेकिन ए जो है 8 दिन के बाद कार्य को करना छोड़ देता है, बी इसके एक दिन बाद छोड़ देता है और शेष कार्य को सी कितने दिन में पूरा करेगा। देखिए समझिए यहां से, अगर 8 दिन ए कार्य करा और ए पूरे दिन को, पूरे कार्य को 32 दिन में करता है, तो इतना कार्य ए कर लिया होगा अकेला, ठीक। अरे भाई 8 दिन तक तीनों मिलकर काम किए तो उसमें से ए छोड़ दिया, तो ए ने जितना कार्य किया वो इतना होगा आठ बटे बत्तीस। इसके एक दिन और बाद बी छोड़ देता है, मतलब बी यहां पर 9 दिन कार्य करेगा और बी को पूरा कार्य करने में 36 दिन लगता है, मतलब 36। क्लियर? मतलब देखिए ये जो है ये क्या है, वर्क डन बाय ए है, ये क्या है तो ये वर्क डन बाय बी है, ठीक है। तो इतना इतना कार्य ये लोग कर रहे हैं, मतलब कितना कार्य कर रहे हैं, तो ये 8 से 4 बार कटेगा, ये भी 4 बार, मतलब एक चौथाई प्लस एक चौथाई, दोनों को एक चौथाई एक चौथाई को जोड़ोगे तो आधा आ जाएगा। आधे हिस्से तो ये दोनों मिलकर कर गए, मतलब शेष कार्य जो है, मतलब work done by A plus work done by B आधा है, तो वर्क डन बाय सी जो होगा ये भी आधा होगा, वर्क डन बाय सी भी आधा होगा। अब देखिए आप समझिए कि पूरे के पूरे कार्य को सी जो है वो 46 दिन में करता है पूरे कार्य को, तो आधे कार्य को करने में सी को कितना टाइम लगेगा, 46 से मल्टीप्लाई कर लेते हैं, 46 से, 46 से इसको मल्टीप्लाई कर लेते हैं तो यहां पर 23 आ रहा है, मतलब पूरे कार्य को यहां पर 23 डेज में सी पूरा करेगा। लेकिन आप देखेंगे तो ऑप्शन में ऐसा कुछ दिया नहीं है, क्योंकि यहां पर हमें निकालना क्या था, हमें निकालना था कि शेष कार्य को, रिमेनिंग काम को कितने दिन में होगा। तो देखिए 9 दिन तो यहां गुजर गया है ना, 9 दिन तक जो है सी भी इनके साथ कार्य कर रहा था। अब रिमेनिंग कार्य की बात हो रही है तो इसमें माइनस नाइन कर लीजिए, क्योंकि 9 दिन तक तीनों मिलकर कार्य कर रहे थे, यानी कि 8 दिन तक तीनों मिलकर कर रहे थे, फिर ए निकल के चला गया तो बी और सी एक दिन के लिए काम किया तो यहां तक 9 दिन पूरा हो गया। इसमें से 9 माइनस करोगे तो 14 दिन बचे हैं, 14 दिन में शेष कार्य को सी यहां पर अकेला कंप्लीट कर लेगा, ठीक है। I hope ये सवाल आपको समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं, यहां से नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। M can do a piece of work in 6 days and N can do the same work in 18 days. If M and N begin together, M left after 3 days, in how many days N has to finish, N has to work after M has left in order to complete the work.
तो देखिए सिमिलर पैटर्न का सवाल है, बस यहाँ दिया हुआ है एम जो है छह दिन का में कार्य कंप्लीट कर सकता है, एन जो है वो अट्ठारह दिन में पूरा कार्य कर सकता है। एम और एन एक साथ मिलकर काम करते हैं, शुरू करते हैं, लेकिन तीन दिन के बाद जो है काम छोड़ देता है, कौन? एम छोड़ देता है। तो पूछ रहा है कार्य को पूरा करने में एम के चले जाने के बाद एन को कितने दिन लगेंगे? तो सिंपल सी बात आप बताइए मुझे कि work done by M plus work done by N का हिस्सा क्या है, क्योंकि तीन दिन कार्य हो गया, तीन दिन दोनों मिलकर कार्य किए, जिसमें से छह दिन जो है, छह दिन जो है वो यहाँ पर एम अकेला कार्य कर, कर सकता था, तो यहाँ पर तीन बटा छह यानी आधा कार्य तो एम अकेला कर गया। और तीन दिन में यदि एन भी कार्य कर रहा है, और यहाँ पर आप जानते हैं अट्ठारह दिन में पूरा कार्य करता है, मतलब तीन बटे अट्ठारह हिस्से कार्य का एन भी इसके साथ मिलकर कर चुका होगा, ठीक है। मतलब समझिए कि यहाँ से, अच्छा ठीक है, इसकी वैसे कोई आवश्यकता नहीं है, क्योंकि देखिए इसको भी अगर मैं हटा दूँ तो मतलब समझिए कि तीन दिन में अगर एम कार्य कर रहा है मतलब ये आधा कार्य किया होगा। यहाँ से डायरेक्ट सॉल्व कर सकते हैं हम, आधा कार्य जो है ये एम किया होगा, आधा कार्य यदि एम किया मतलब शेष आधा कार्य एन करेगा, और एन को आधा कार्य करना है। आप जानते हैं कि एन जो है पूरे कार्य को कितने दिन में करता है, तो अट्ठारह दिन में करता है, मतलब आधे कार्य को करने में एन को जो है नौ दिन लगेंगे। लेकिन इसमें से आपको समझना है कि तीन दिन जो है ये तो थ्री डेज जो है, थ्री डेज जो है वो तो एम के साथ ही काम कर रहा था ना, तीन दिन तो देखिए आधे कार्य को एम जो है वो पूरा कंप्लीट कर सकता है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर आधे दिन तीन दिन अगर काम करेगा तो आधा दिन आधा कार्य जो है वो एम कंप्लीट, तो शेष कार्य आधे कार्य को पूरा का पूरा एन करना होगा, यानी एन को पूरा अगर अकेले कार्य करता एम, इसको एम को हटा दिया जाए तो ये नाइन डेज में कंप्लीट हो जाता। लेकिन यहाँ पर स्टार्टिंग में दोनों साइमल्टेनियसली काम कर रहे थे, तो तीन दिन तो ये एम के साथ क्या होगा, एम को जाने के बाद जो टाइम लगेगा वो रिमेनिंग का टाइम लगेगा, मतलब सिक्स डेज का टाइम लगेगा, ठीक। मतलब देखिए यहाँ पर एन को कार्य करने के लिए नौ दिन तो देने हैं, लेकिन तीन दिन जो है वो एम के साथ ही कर रहा था और एम छोड़ने के चला गया तीन दिन के बाद, तो शेष कार्य को करने में सिक्स डेज लगेंगे, तो सी जो है सवाल का सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ से हम, हम यहाँ पर बस यही चेक कर रहे थे कि एम ने आधा कार्य किया तो आधा कार्य एन करेगा, एन को काम करने के लिए नौ दिन लगेंगे क्योंकि पूरे काम यहाँ पर अट्ठारह दिन में होता है, और तीन दिन जो है वो एम के साथ कर रहा था क्योंकि तीनों दोनों मिलकर कार्य कर रहे थे, तो छह दिन और लगेंगे इसको अकेले कार्य करने में, शेष कार्य का। अब दिया हुआ है A and B, A can do a piece of work in twenty days, B in thirty days, they work together for seven days and then both leave the work, then C alone finishes the remaining work in ten days, in how many days will C finish the full work? तो देखिए यहाँ दिया हुआ है ए किसी कार्य को बीस दिन में और सी जो है बी जो है तीस दिन में पूरा कर सकता है। वे दोनों सात दिन कार्य करते हैं और फिर दोनों कार्य छोड़ देते हैं। सी अकेला जो है शेष कार्य को दस दिन में पूरा करता है, तो सी पूरे कार्य को कितने दिन में करेगा? तो देखिए डायरेक्टली आप ये समझिए कि वर्क डन जो ए ने किया और वर्क डन जो बी ने किया, कितना कितना कार्य कर दिया, क्योंकि ये बीस दिन में पूरा करता है और ये तीस दिन में, और ये लोग दोनों मिलकर सात दिन कार्य करके कार्य करना बंद करते हैं, मतलब सात बटा बीस दिन बीस कार्य इतना बी ने कर लिया होगा और सात बटा तीस कार्य इतना जो है ये बी ने कर लिया होगा, यानी टोटल देखा जाए तो 60 एलसीएम हो जाएगा, ऊपर तीन और यहाँ पे दो आएगा, तीन प्लस दो मतलब पांच, यानी पैंतीस कार्य यहाँ पे हो जाएगा। ठीक, मतलब समझिए कि यहां से जो कार्य है इसको अगर मैं थोड़ा और सिंप्लीफाई कर दूं पांच से काट के तो सात बटा बारह आ जाएगा। ठीक, मतलब सात बटे बारह हिस्सा कार्य हो चुका है, मतलब कार्य जो बचा है वो है पांच बटे बारह हिस्सा, और पांच बटे बारह हिस्सा को जब सी करता है तो सी को इस शेष कार्य को करने में दस दिन लगते हैं। ये कितना हिस्सा है कार्य का, तो पांच बटे बारह हिस्सा। आपसे सवाल में पूछा जा रहा है पूरे काम को कितना, तो देखिए जब भी आपको ये पता है कि इतना फ्रैक्शन काम को दस दिन में हो रहा है तो पूरे काम को करने के लिए पांच बटे बारह से डिवाइड करना होगा। पांच से बटे बारह से इसको डिवाइड करना है, मतलब ये जो बारह है ऊपर मल्टीप्लाई हो जाएगा यहां से, ठीक, मतलब बारह जो है यहां से ऊपर मल्टीप्लाई हो जाएगा, पांच से इसको दो बार कटेगा, मतलब कितना हो गया तो ट्वेंटी फोर डेज में ये कंप्लीट हो जाएगा, ट्वेंटी फोर डेज। ठीक, तो सी जो है सवाल का सही उत्तर है। यहां तक समझ में आ गई बातें। चलिए आगे बढ़ते हैं। A B C can complete a work in ten days, twelve days and fifteen days. A left after five days before the work and work was completed and B left two days after A had left. मतलब the number of days required to complete the whole work is. देखिए अब यहां से मैं आपको एक लाइन डायग्राम के जरिए इसको कैसे सॉल्व करना है इस तरीके से सवाल मैं बताऊंगा। पहले आपको बेसिक अप्रोच से बता देता हूं, उसके बाद आपको बताऊंगा कि लाइन डायग्राम से भी कैसे सॉल्व करना है। ए बी सी जो है दस, बारह और पंद्रह दिन में किसी कार्य को पूरा कंप्लीट करता है। तो ए का इंफॉर्मेशन है, बी का इंफॉर्मेशन है, सी का, तो दस दिन में ये कंप्लीट करता है। बी जो है इसको कितने दिन में कंप्लीट करता है, बी जो है इसे बारह दिन में कंप्लीट करता है और सी जो है इसे पंद्रह दिन में कंप्लीट, मतलब सिक्सटी यूनिट कार्य करना है। मतलब ए बी सी की अगर मैं बात करूं, ए की एफिशिएंसी जो है साठ बटे दस मतलब छह हो जाएगी, बी की एफिशिएंसी जो है वो हो जाएगी साठ बटे बारह मतलब कि पांच की, और सी की एफिशिएंसी जो है वो साठ बटे पंद्रह यानी कि चार की हो जाएगी। ठीक, अब आपको समझना है यहां से कि कार्य कंप्लीट होने के कितने कितने दिन पहले ये लोग छोड़ के जाते हैं। सबसे पहली बात बोला गया है कि ए जो है, अच्छा ठीक है, ए जो है कंप्लीट होने के पांच दिन पहले चला गया। मतलब देखिए अगर कार्य टी डेज के लिए हो रहा है, कार्य कितने दिन के लिए हो रहा है, टी दिनों के लिए हो रहा है, तो इसमें से टी माइनस फाइव डेज के लिए कौन काम करेगा, टी माइनस फाइव डेज के लिए ए काम करेगा, क्योंकि काम कंप्लीट होने के पांच दिन पहले ए चला जाता है। इसके दो दिन के बाद बी जाता है। देखिए ए के जाने के दो दिन के बाद जो है वो बी चला जाता है। मतलब सपोज करिए कि अगर ये पांच दिन पहले गया, इसके दो दिन के बाद बी जा रहा है, मतलब बी कितने दिन रहेगा, तो टी माइनस थ्री डेज रहेगा, क्योंकि इससे दो दिन ज्यादा बी रहता है और सी तो छोड़ के जा ही नहीं रहा है, मतलब जितने दिन काम चलेगा उतने दिन सी कार्य करेगा। अब देखिए हमें क्या पता है, हमें पता है कि अगर वर्क होता है टोटल वर्क, ये work done by A plus work done by B plus work done by C, ये हम कर सकते हैं कि नहीं कर सकते। तो ये बेसिक अप्रोच है। इसके बाद मैं शॉर्ट ट्रिक बताऊंगा, ठीक है, तो दोनों चीज आप समझ के रखिए। तो यहां से समझिए टोटल वर्क जो है वो work done by A plus work done by B plus work done by C होगा, और वर्क होता है भाई एफिशिएंसी मल्टीप्लाइड बाय टाइम।
तो आप समझिए कि छह की एफिशिएंसी के साथ इतने दिन कार्य हो रहा है, टी माइनस फाइव डेज, मतलब यहाँ से इसका जो कार्य होगा six into T minus five होगा, मतलब टी माइनस फाइव मतलब टी माइनस फाइव से अगर मल्टीप्लाई करना है तो सिक्स टी माइनस तीस हो जाएगा, कितना हो जाएगा, माइनस का तीस हो जाएगा, माइनस थर्टी। प्लस बी की यदि मैं बात करूँ तो पाँच मल्टीप्लाइड बाय इतना होगा तो फाइव टी माइनस पंद्रह हो जाएगा, इतना कार्य बी करेगा। और सी जो है फोर टाइम्स काम कर, फोर की एफिशिएंसी से काम कर रहा है और टी डेज के लिए काम कर रहा है, तो फोर टी जो है इसका कार्य हो जाएगा, ठीक है। और टोटल कार्य कितना है, सिक्सटी है, मतलब बताइए कितना हो गया, six T plus five T plus four T, छह प्लस पांच प्लस चार दो, छह प्लस पांच टी प्लस चार टी जोड़ोगे तो पंद्रह टी आएगा, ठीक है। बराबर किसके हो जाएगा, तो सिक्सटी, ये थर्टी जो है दूसरे तरफ जाएगा तो ऐड हो जाएगा, ये पंद्रह दूसरे तरफ जाएगा तो ऐड हो जाएगा, मतलब साठ प्लस पैंतालीस करने पर एक सौ पांच आता है। मतलब टाइम जो है वो कितना हो गया, एक सौ पांच बटा पंद्रह, मतलब कि सात दिन में पूरा काम कंप्लीट हो जाएगा, सेवन डेज में काम पूरा कंप्लीट हो जाएगा। यहां तक समझ में आ गई बातें। तो ये है भाई बेसिक अप्रोच से कि हम फॉर्मूला यूज कर रहे हैं कि work is equal to efficiency into time. तो कई लोगों को ये अप्रोच जो है वो समझ में आता है, तो इसलिए मैंने यहां पर इस तरीके से समझाया। लेकिन अगर आप एग्जाम, कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो इस अप्रोच से आप करेंगे तो आपका टाइम काफी जाएगा, ठीक है। लेकिन ये अप्रोच जरूरी है क्योंकि एग्जाम में ये सारी चीजें आपको समझ में आती है, ठीक है। अब देखिए मैं यहां से आपको समझाने की कोशिश करता हूं कि बिना इस अप्रोच के फटाफट यदि हमको कैलकुलेट करना है तो कैसे हम कैलकुलेट करेंगे, ठीक है, वो भी आपको मैं बता के रखता हूं। देखिए मैंने आपको शुरुआती तौर पे बताया था कि distance is equal to, distance is equal to speed into time. इससे आप कंपेयर करेंगे तो डिस्टेंस वर्क के जैसा होता है, स्पीड एफिशिएंसी के जैसा, टाइम जो है आपका टाइम के जैसा होता है। स्पीड टाइम डिस्टेंस से अगर कंपेयर करेंगे तो, तो ये मान लेते हैं कि इस लाइन में इतनी जो दूरी है उतना काम करना था, इन्हें 60 यूनिट्स का काम करना था। लेकिन यहां पर दिया गया कि आखिरी के पांच दिन, आखिरी के पांच दिन जो है कौन नहीं आया, ए नहीं आया, और आखिरी के तीन दिन जो है कौन नहीं आया, बी नहीं आया। तो मैं यहां पे क्या करूंगा, अपने मर्जी से इन लोग को इस काम से बाहर निकलने नहीं दूंगा। ऐसा इसलिए मैं कर रहा हूं क्योंकि तीनों की जो एफिशिएंसी है उस एफिशिएंसी को मैं कांस्टेंट रखना चाहता हूं शुरू से आखिरी तक। तो छह प्लस पांच प्लस बारह मतलब चार करोगे तो टोटल एफिशिएंसी आ जाती है पंद्रह यूनिट की। तो इससे होगा ये कि अगर यहां पर ए आखिरी के पांच दिन काम नहीं किया, मतलब कि यहां पर ए ने थर्टी यूनिट्स काम करने से बच गया, मतलब तीस यूनिट कम काम हुआ। तो मैं क्या करूंगा, इस साठ में तीस यूनिट जोड़ दूंगा और मान लेता हूं कि ए जो है शुरू से आखिरी तक काम कर रहा है, तो तीस यूनिट और काम होता, क्योंकि अगर पांच दिन के लिए ए मतलब पांच दिन के लिए ए और काम करे तो यहाँ छह यूनिट काम एक दिन में हो रहा है, पांच यूनिट पांच दिन में तीस यूनिट काम और एक्स्ट्रा हो जाता, तो यहाँ पर तीस यूनिट कार्य और हो जाएगा। अगर तीन दिन के लिए बी नहीं काम किया तो तीन दिन के लिए काम और कर लेता, तो यहां पर प्लस पंद्रह कर लेंगे, क्योंकि देखिए एक एक दिन में ये पांच काम कर रहा है तो तीन दिन में बी जो है पंद्रह यूनिट काम कर लेगा।
मतलब कि पहले जो 60 यूनिट काम करना था, इस 60 यूनिट के जगह अब जो काम होना है वो काम कितना हो जाएगा, वो टोटल काम हो जाएगा 105। कितना, 105 काम। इस 105 काम करने के लिए अब तीनों के तीनों ए बी सी मिलकर काम करेंगे तो टाइम होता है वर्क 105 डिवाइडेड बाय एफिशिएंसी जो कि है यहां पर 15 की, ठीक है, और यहां से आपका 7 डेज में काम कंप्लीट हो जाएगा। तो ये थोड़ा और तेज तरीका है, इसको आप नोट डाउन कर सकते हैं। जो जो व्यक्ति आखिर में काम कंप्लीट होने के पहले छोड़ के चलेगा उसको छोड़ के जाने के लिए हम नहीं देंगे। और हम ये देखेंगे कि अगर वो पूरे दिन काम करते तो एक्स्ट्रा जो काम होता उसको हम जोड़ देते हैं। जैसे ही हम जोड़ देंगे तो इतना इतना कार्य यानी 105 यूनिट कार्य हो जाएगा। 105 डिवाइड बाय 15 करने पर 7 दिन, दिन में काम कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। चलिए इसके बाद आगे बढ़ते हैं हम। A can complete a piece of work, A can complete a piece of work in 10 days, B in 15 days, C in 20 days. A and C worked together for 2 days and then A was replaced by B. In how many days altogether work was completed? देखिए समझिए, यहां पर A, B और C तीन लोग हैं। A 10 दिन में कार्य कंप्लीट कर सकता है, B 15 दिन में, और C जो है ये 20 दिन में कार्य पूरा कर सकता है। ठीक है? मतलब अगर मैं इसका एफिशिएंसी मतलब यूनिट देखूं तो 60 यूनिट का वर्क हो जाएगा। तो A एक दिन में 6 यूनिट काम करेगा, B एक दिन में 4 यूनिट काम करेगा, C एक दिन में 3 यूनिट काम करेगा, ठीक। अब ये C की एफिशिएंसी हो गई। सवाल में दिया क्या है कि पहले जो है यहां पर दो व्यक्ति आएंगे, पहले जो है यहां पर दो व्यक्ति आएंगे, कौन कौन, A और C, A और C, A और C मिल जाते हैं। तो A और C को अगर जोड़ दिया जाए तो A एक दिन में 6 यूनिट काम करता है, C एक दिन में 3 यूनिट काम करता है, तो 9 यूनिट कार्य होगा। लेकिन 2 दिन के लिए कार्य हो रहा है, मतलब कि 18 यूनिट का वर्क हो जाएगा ए सी के द्वारा 2 दिनों में। तो अब बताइए अगर 18 यूनिट का काम हो गया तो वर्क जो रिमेनिंग है, ठीक है, मतलब शेष कार्य जो बचा हुआ है वो कितना होगा। देखिए हमें जो कार्य करना है वो है 60 यूनिट, जिसमें से 18 यूनिट कार्य हो गया, 18 यूनिट कार्य हो गया तो आप इसमें से 60 में से माइनस करोगे तो 42 यूनिट का कार्य बचा हुआ। इसमें क्या दिया है कि ए को रिप्लेस किया जाता है, ए को रिप्लेस कर दिया जाता है किसके द्वारा, ए को रिप्लेस कर दिया जाता है बी से। तो जब अब बी और सी मिलकर काम करेंगे तो 4 यूनिट काम तो बी अकेला करता है, 3 यूनिट काम ये करता है, दोनों मिल जाएंगे तो एक दिन में 7 यूनिट काम होने लगेगा। तो टाइम होता है भाई वर्क कितना करना है 42, और एफिशिएंसी कितनी है अब 7 की, क्योंकि बी और सी मिलकर कार्य कर रहे हैं, तो यहां से 6 दिन में कार्य कंप्लीट हो जाएगा। तो आपसे यही पूछ रहा था कार्य कुल मिलकर कितने दिनों में पूरा होगा, ठीक है। तो in how many days all together the work was completed, ये हमें निकालना है। तो यहां से आपको चौकन्ना रहना है कि आप यहां पर 6 डेज मार्क करेंगे तो आपका जो है आंसर गलत हो जाएगा, क्योंकि आपसे पूछ रहा था in how many days all together the work was completed, पूरा काम कितने दिन में कंप्लीट हुआ ये निकाल। तो 6 दिन तो यहां बी और सी जब मिले तब से 6 दिन लगा, पहले ही 2 दिन गुजर चुके थे जब ए और सी काम कर रहे थे, तो 2 दिन पहले का 6 दिन बाद का, मतलब टोटल काम को करने में 8 दिन लगे, तो आठ, एट डेज जो है इसका सही उत्तर हो जाएगा, ठीक। चलिए आगे बढ़ते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है ए और बी, ए और B can complete a piece of work in 12 days, they work together for 5 days, A alone finish the remaining work in 14 days, A alone can complete the entire work in how many days. A और बी मिलकर जो है 12 दिन में किसी कार्य को कर सकते हैं। तो देखिए यहां से बहुत सिंपल तरीके से मैं आपको बताऊंगा, ठीक। ए और बी जो है किसी कार्य को कितने दिन में कर सकते हैं, 12 दिन। अब सवाल में दिया हुआ है they work together for 5 days, A alone completed the rest of the work in 14 days. मतलब देखिए जब वर्क डन जो ए बी द्वारा होगा वो कितना होगा, अगर ये लोग ने 5 दिन काम किया और टोटल काम 12 दिन में हो सकता है तो इतना हिस्सा वर्क ये लोग कंप्लीट कर दिए होंगे। मतलब जो रिमेनिंग यानी कि वर्क डन जो शेष बचा हुआ है, ये शेष कार्य कितना होगा, हमेशा एक में से इतना माइनस करना पड़ता है क्योंकि टोटल कार्य एक यूनिट होता है, ठीक है। तो मतलब कि सात यूनिट बारह, सात बटे बारह इतना हिस्सा वर्क बचा हुआ है। इतना हिस्सा वर्क करने के लिए ए को कितना समय लगा, तो बा-, 14 दिन लगा। मतलब ए पूरे कार्य को कितने दिन में करेगा, देखिए सात बटे बारह हिस्सा को करने में ए को 14 दिन लग रहा है, तो 14 डिवाइडेड बाय सात बटे बारह कर लेते हैं। 7 से काटोगे तो 2 बार, मतलब ये 24 दिन में पूरा होगा। मतलब ए पूरे कार्य को कितने दिन में करता है, तो 24 दिन में करता है। अब सवाल कंप्लीट है, आपसे क्या पूछ रहा है, A can complete the work in कितने दिन, वही निकालना था, तो ए कितने दिन में पूरे कार्य को करेगा, तो 24 दिन में पूरे कार्य को कर लेगा। आसान सी बात है, ठीक। यहां से आप ये भी निकाल सकते हैं कि बी कितने दिन में कार्य को करेगा, क्योंकि ए बी का कंबाइंड आ गया, ए का अकेले का आ गया, यहां से आप ए बी का कंबाइंड भी निकाल सकते हैं एलसीएम वगैरह लेकर, ठीक। चलिए, X can do a piece of work in 6 days, Y can do the same work in 5 days. If the total amount of to be given for this work is 660, what is the share of Y if both work together? X जो है किसी कार्य को 6 दिन में, जबकि Y जो है वो 5 दिन में कर सकता है। यदि इस कार्य को के लिए दिए जाने के लिए टोटल राशि जो मिल रही है वो 660 रुपया मिल रही है, तो आपको बताना है कि Y का हिस्सेदारी क्या रहेगी। देखिए वेज जो होता है वो बराबर वर्क होता है, इसको आप नोट करके रखिए। यानी कि वेतन जो होती है, जो वेतन इनको मिलेगा वो बराबर किसके होगा, तो कार्य के होगा। मतलब जितने यूनिट कार्य है उसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल वेतन होगा। तो आपको ये समझना है वर्क इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल। जब भी आप यानी कि वेतन wage related क्वेश्चन देखेंगे, जो जितना कार्य करेगा उसको उतने ही पैसे मिलने चाहिए। इस चीज का आप नोट बना के रखिए, ठीक है। तो यहां से अगर इस चीज को आपने नोट कर लिया तो आपसे यह बोला गया है कि जब ये एक्स और वाई काम करते हैं तो एक्स और वाई को जो टाइम लगता है वो 6 और 5 दिन का लगता है। मतलब एक्स अनुपात वाई के अगर मैं टाइम के रेशियो की बात करूं तो टाइम का रेशियो क्या है, सिक्स इज टू फाइव है। तो इनके एफिशिएंसी यानी दक्षता के रेशियो की बात करूं तो एक्स और वाई का जो अनुपात हो जाएगा वो क्या होगा, फाइव रेशियो सिक्स होगा। ठीक, जब ये लोग साथ में काम करते हैं, जब ये लोग साथ में काम करते हैं वर्क टुगेदर, उस केस में वर्क का जो एफिशिएंसी होगा, वर्क का एफिशिएंसी एक्स और वाई का जो होगा ये भी पांच अनुपात छह रहेगा। क्यों पांच अनुपात छह रहेगा? क्योंकि वर्क होता है भाई efficiency multiplied by time, efficiency multiplied by time. जब ये दोनों मिलकर काम करते हैं तो जितने समय के लिए एक्स काम करेगा उतने समय के लिए वाई भी काम करेगा। ऐसे केस में जितना एफिशिएंसी का अनुपात होता है वही अनुपात कार्य का भी होता है। तो कार्य का अनुपात वही बन जाएगा जो इनके एफिशिएंसी का अनुपात है। तो इसी अनुपात में पैसे भी बटेंगे। अब आपको बताना है वाई को कितना मिलेगा, वाई के हिस्से में छह बटा ग्यारह है, ठीक है, वाई के हिस्से में कितना आएगा पूछ रहा है, तो वाई के हिस्से में छह बटे ग्यारह आएगा क्योंकि यहाँ पांच अनुपात छह में बांटना है, जिसमें से वाई का हिस्सा छह है। मल्टीप्लाइड बाय कितना करना है तो छह सौ साठ करना है, ठीक है, सिक्स सिक्सटी, सिक्स सिक्सटी। ग्यारह से यदि मैं काटूं तो साठ आएगा यहां पर, मतलब y को कितना मिलेगा तो रुपीज थ्री हंड्रेड सिक्सटी रुपीज आएगा, ठीक है। तो ये आपका y का हिस्सा बन गया थ्री हंड्रेड सिक्सटी। ए जो है सवाल का सही उत्तर हो जाएगा। यहां तक क्लियर हो गया। चलिए next question, daily wages of A and B are respectively 3.5 rupees and 2.5 rupees. When a certain, when A finishes a work, he gets total wages of 63. B finishes a work, he gets a total wage of 75. If both of them work together, then what will be the cost of the work? A B की दैनिक मजदूरी साढ़े तीन रुपया है और ढाई रुपया है। ए अगर अकेले किसी कार्य को करता है तो उसे 63 रुपया वेतन दिया जाता है। बी अकेले करता है तो उसे पचहत्तर रुपया दिया जाता है। यदि दोनों मिलकर कार्य करें तो कितना रुपया दिया जाएगा ये निकालना है। देखिए अगर एक दिन में ये इतना कमाता है 3.5 रुपया, पूरे कार्य को अगर ए अकेले करता है, ठीक है, पूरे कार्य को ए अकेले करता है तो उसे इतना पैसा मिलता है, मतलब टाइम जो ए को लगेगा वो कितना हो जाएगा। देखिए एक ही एक दिन की दैनिक मजदूरी मल्टीप्लाइड बाय इतना करने पर टोटल दैनिक मजदूरी आनी चाहिए, मतलब एक तरीके से टोटल दैनिक मजदूरी जो है वो इसके 63 के जैसा है। एफिशिएंसी मतलब एक दिन की मजदूरी, क्योंकि वर्क जो होता है, वर्क एक दिन में जो होता है वही आपकी एफिशिएंसी होती है। तो वर्क जो है वो पैसे टोटल के जगह, जगह आ जाएगा, वेज की जगह पे। एक दिन में जो मजदूरी है वो आपकी एफिशिएंसी की जगह, तो एफिशिएंसी मल्टीप्लाइड बाय टाइम ही तो ये होता है। तो टाइम जो ए को लगेगा वो क्या हो जाएगा, टोटल मजदूरी जो कमा रहा है डिवाइडेड बाय एक दिन की मजदूरी जो है। इस तरीके से आप टाइम कैलकुलेट कर सकते हैं, ठीक।
मतलब टाइम जो ए को लगा वो कितना लगा, वो हो जाएगा 63 डिवाइडेड बाय साढ़े तीन, साढ़े तीन का मतलब सात बटा दो, सात से काटू तो नौ बार कटेगा, मतलब 18 दिन, ठीक, ये डेज में आ गया। अगर मैं बी की बात करूं, टाइम टेकन बाय बी, ठीक है, तो ये क्या होता है, ढाई, ढाई रुपया कमा रहा है एक दिन में और यहां 75 दिया, तो 75 डिवाइडेड बाय 2.5, मतलब ये जो है 30 डेज में काम करेगा। मतलब ए कितने दिन में कार्य कर रहा है, बी कितने दिन में कार्य कर रहा है, ये हमें पता चल गया। अब हम ये देखते हैं कि अगर दोनों मिलकर कार्य करें तो दिन कितने लगेंगे कार्य करने में, वो देख लेते हैं एक बार। तो इन दोनों का एलसीएम लेना होगा, ठीक है, इन दोनों का एलसीएम लेना होगा, इन दोनों का एलसीएम ले लेते हैं तो आ जाएगा यहां पर वैल्यू 90 का। ये वर्क हो गया, इतना काम करना है, मतलब एक दिन में ए जो है, ए की एफिशिएंसी हो जाएगी, एक दिन की एफिशिएंसी जो है ए की बन जाएगी यहां से 5, और बी की यदि मैं बात करूं तो 90 डिवाइडेड बाय 3 करोगे तो यहां पर 3 बन जाएगा बी की एफिशिएंसी। मतलब समझिए कि जब दोनों मिलकर काम करेंगे तो 8 यूनिट कार्य एक दिन में होगा, तो टाइम जो लगेगा अब कार्य करने में, टाइम जो होता है वर्क डिवाइडेड बाय एफिशिएंसी की होती है, मतलब टाइम जो लगेगा वो हो जाएगा 90 डिवाइडेड बाय 8, इतने दिन में कार्य कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। अब हमने ये निकाल दिया कि कार्य इतने दिन में कंप्लीट हो रहा है, हमसे पूछ रहा था तो टोटल कार्य की लागत क्या है पूछ रहा था। मतलब इस बात को थोड़ा समझिएगा कि टोटल कार्य जो है नब्बे बटे आठ दिन में कंप्लीट हो रहा है, ए एक दिन में साढ़े तीन और बी एक दिन में ढाई रुपया कमाता है, तो टोटल जो इनका वेज हो जाएगा वो कितना हो जाएगा, ठीक, टोटल वेज हो जाएगा कि वेज जो टोटल देना है वो हो जाएगा, देखिए एक दिन में इसको साढ़े तीन देना है, इसको ढाई देना है, मतलब दोनों मिलकर जब कार्य कर रहे हैं तो ये भी नब्बे बटा आठ दिन कार्य करेगा, ये भी नब्बे बटा आठ दिन, मतलब एक दिन में दोनों को मिलाकर हमें जो वेतन देना है वो छह रुपए का देना है, ठीक। तो नब्बे बटे आठ मल्टीप्लाइड बाय सिक्स, ये हमारा उत्तर हो जाएगा, ठीक। तो बताइए कितना आ रहा है, आठ में दो है तो ये दो इसको तीन बार काटेगा, एक दो इसे काटेगा पैंतालीस बार, एक दो एक्स्ट्रा बच जाएगा, मतलब ये हो गया भाई one thirty five divided by two, मतलब सिक्सटी सेवन पॉइंट फाइव रुपया जो है इनको देना पड़ेगा पूरे कार्य को करने के लिए। तो साथ में काम करवाएंगे तो कहीं ना कहीं वैल्यू जो है वो लगभग इन दोनों के बीच में कहीं पे वैल्यू आएगा, ठीक है। तो आशा करता हूं ये सवाल भी आपको अच्छे से समझ में आया होगा। इसके बाद हम बढ़ते हैं आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अब एक एम्प्लॉयमेंट में दिया हुआ है कि P और Q और R को हम लोग ने एम्प्लॉयमेंट पे किया रखा था, जिसमें से टोटल जो हिस्सा है वो यहाँ पर इतना है। P और Q मिलकर जो है इतना कार्य करते हैं और Q और R मिलकर जो है इतना कार्य करते हैं। आपको बताना है Q का वेज कितना होगा। समझिए बात को, P Q R को मिलाकर इतना रुपया देना था, P Q मिलकर जो काम किया वो काम का इतना हिस्सा था, Q और R ने जो मिलकर काम किया वो कार्य का इतना हिस्सा था। तो देखिए यहां से P और कार का वर्क, कितना है, तो है उन्नीस बटा ट्वेंटी थ्री। और वर्क डन जो Q प्लस R है इसका हिस्सा कितना है, तो ये है आठ बटे तेईस। यदि मैं दोनों को जोड़ दूं, यदि मैं दोनों को जोड़ दूं तो क्या आएगा, तो हमें एक फ्रैक्शन मिल जाएगा। इन दोनों को जोड़ने पर जो फ्रैक्शन मिल रहा है ऊपर नीचे वाले फ्रैक्शन को, तो 23 ऊपर आ जाएगा 19 प्लस आठ, मतलब कितना है भाई, तो सत्ताईस बटे तेईस है। अब आप देखिए यहां पर एक से बड़ा फ्रैक्शन आ रहा है, जो टोटल वर्क डन होगा P plus Q plus R, इसका फ्रैक्शन हमेशा कितना होता है, तो एक यूनिट होता है। आप यहां पर देखिए हो क्या रहा है, यहां पर Q जो है डबल काउंट हुआ, एक बार यहां पे एक बार यहां पर, मतलब यहां पर एक से ज्यादा आ रहा है। एक से ज्यादा इसलिए आ रहा है क्योंकि अगर हम P plus Q plus R की टोटल फ्रैक्शनल वर्क की बात करें तो एक आना था, एक से ज्यादा इसलिए आया क्योंकि यहां Q डबल काउंटेड है। तो मैं क्या करूंगा, इसमें से एक माइनस कर दूंगा और एक माइनस करने पर work done by P plus Q plus R minus हो जाएगा, और यहां पर P एक बार है, Q एक दो बार है, R एक बार है, मतलब जो रिमेनिंग होगा फ्रैक्शन वो Q का वर्क देगा। मतलब इसको माइनस करने पर 27 माइनस तेईस डिवाइडेड बाय तेईस आ रहा है, मतलब कि चार बटा तेईस हिस्सा। इतना हिस्सा कार्य का जो है वो यहां पर Q कर रहा है, और जो जितना कार्य करता है उसको उतने ही पैसे मिलने चाहिए। और यही हमारा यहां पर कॉन्सेप्ट है कि टोटल यहां पर पैसे जो देने थे वो five seven six, sorry, five seven five zero देना था। और इसका अगर हिस्सा पूछा जाए कि Q के हिस्से में कितना आएगा, तो Q के हिस्से में इसका चार बटे तेईस हिस्सा आएगा, क्योंकि कार्य भी वो उतना ही कर रहा है। ठीक, सॉल्व कर लेते हैं। ये दो बार जाएगा छियालीस से, फिर 115 आ रहा है तो पांच बार जाएगा और मल्टीप्लाइड बाय जीरो, पच्चीस इंटू चार होता है सौ और आगे एक जीरो और आ जाएगा, मतलब एक हजार रुपया जो है आपके Q के हिस्से में आएगा। तो D जो है सवाल का सही उत्तर हो जाएगा। आशा करता हूं ये सवाल आपको समझ में आया होगा। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। तो इस सवाल में दिया हुआ है working alone A can do it in 27 hours, B can do it in 54 hours, find the C share if A B C are paid 4320 and complete for completing a task in 12 hours. मतलब देखिए ए जो है किसी कार्य को 27 घंटे में पूरा कर सकता है, बी जो है इसे चौवन घंटे में कर सकता है। सी का शेयर बताना है अगर ए बी सी मिलकर कार्य किए और कार्य जो है 12 घंटे में हो गया और टोटल कार्य करने के लिए इन्हें 4320 रुपए का भुगतान मिलता है, जिसमें उन्होंने एक साथ कार्य किया था। तो देखिए सपोज करिए यहां पर समझिए दिया क्या हुआ, ए जो है इस कार्य को कितने दिन में करता है, 27 दिन में, बी जो है इसे इतने दिन में करता है। ए बी सी मिलकर जब कार्य कर रहे हैं तो 12 घंटे में कार्य हो रहा है। देखिए अगर 12 घंटे में कार्य हुआ इसका मतलब क्या है, इसका मतलब ए भी 12 घंटे के लिए काम करेगा, बी भी 12 घंटे के लिए काम करेगा, सी भी 12 घंटे के लिए काम करेगा। ए पूरे कार्य को कितने में करता है तो चौवन घंटे में, सी पूरे कार्य को, बी पूरे कार्य को कितने में करता है तो 27 घंटे में। मतलब हम यहां से fraction of work done by A plus fraction of work done by B निकाल सकते हैं, क्योंकि 12 घंटे कार्य हुआ और ये 27 घंटे लगाता है, मतलब बारह बटे सत्ताईस इतना कार्य ए किया होगा।
बारह बटे चौवन इतना कार्य बी किया होगा। तो यहां से हम ये निकाल सकते हैं कि अगर मैं इसे तीन से काटूं तो चार बटा नौ आएगा, इसे यदि मैं तीन से काटूं या छह से काटूं तो यहां पर दो बटा नौ हिस्सा आएगा। ठीक, मतलब देखा जाए तो इन दोनों को जोड़ दिया जाए तो नौ यहां एलसीएम बन गया, ऊपर छह आ जाएगा, मतलब दो तिहाई हिस्सा कार्य का तो A B C, A B मिलकर कर लेते हैं। मतलब सी ने कितना कार्य किया होगा तो सी ने एक तिहाई हिस्सा किया होगा, और जो जितना कार्य करता है उसको उतने पैसे मिलते हैं। तो अगर एक तिहाई, दो तिहाई हिस्सा ए बी मिलकर कर लिए, मतलब एक तिहाई हिस्सा जो है वो सी करेगा, और वेतन जो टोटल मिला चार हजार तीन सौ बीस रुपया, इसका एक तिहाई हिस्सा इसको मिलना चाहिए। तो अगर तीन से इसको काट लेते हैं तो चौदह बार कटेगा बयालीस से, फिर बारह आ रहा है तो चार बार और जाएगा, मतलब वन फोर फोर जीरो जो है इतना हिस्सा ए के हिस्से में आना चाहिए। ठीक, तो डायरेक्टली आपको बस ये आना चाहिए कि फ्रैक्शन ऑफ वर्क जो जितना कर रहा है, जो जितना कार्य करता है उसको उतने पैसे मिलने चाहिए, बस यही इसका कॉन्सेप्ट है, इसी के तहत हम इसको सॉल्व करेंगे। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। यहां से अब मैं देखूंगा कुछ एफिशिएंसी रिलेटेड सवाल। तो इस पूरे वीडियो में पहले हमने कुछ टाइम से रिलेटेड सवाल देखे, फिर हमने वर्क से रिलेटेड देखा, फिर हम ऑल्टरनेट वर्क वाले सवाल देखे, फिर हम देखे wage related. अब मैं यहां से कुछ एफिशिएंसी रिलेटेड क्वेश्चंस आपके सामने डिस्कस करूंगा। यहां दिया हुआ है ratio of the efficiency of ABC इतना है, they can together complete a work in 27 days, BC can complete four by ninth part of the work in how many days. तो बहुत सिंपल सा सवाल है, बहुत सिंपल तरीके से मैं आपको समझाऊंगा। एबीसी की दक्षता का अनुपात दिया है दो पांच तीन, और एक साथ जब कार्य करते हैं तो 27 दिन में काम पूरा होता है। बी सी मिलकर चार बटे नौ हिस्से कार्य को कितने दिन में करेंगे निकालना है। तो देखिए ए बी सी, ठीक, तो इनके टाइम के बारे में कोई इंफॉर्मेशन नहीं दिया है, हालांकि ए बी सी के टाइम का आपको इंफॉर्मेशन दिया है कि ए बी सी मिलकर काम करते हैं तो 27 दिन में कार्य होता है। टाइम के बारे में इतना ही पता है, वर्क के बारे में नहीं पता, लेकिन एफिशिएंसी के बारे में जरूर दिया है कि ए की एफिशिएंसी दो है, बी की एफिशिएंसी पांच है, सी की एफिशिएंसी तीन है। जब तीनों मिल जाएंगे तो ये ए की एफिशिएंसी है, ये बी की एफिशिएंसी है, सी की एफिशिएंसी। आप एफिशिएंसी में प्लस माइनस कर सकते हैं, वर्क में प्लस माइनस कर सकते हैं। तो यदि मैं तीनों को मिला दूं, A plus B plus C, तीनों को मिला दूं, तो बताइए एक दिन में कितना काम होगा। ए एक दिन में दो काम, बी एक दिन में पांच काम कर रहा है, सी एक दिन में तीन काम। दक्षता का मतलब होता है एक दिन में कितने कार्य हो रही है। अगर एक दिन में इतना कार्य हो रहा है, तीनों को मिला दोगे तो एक दिन में दस दस कार्य होने लगेगा। और टाइम कितना लग रहा है, सत्ताईस लग रहा है। तो वर्क, वर्क होता क्या है, वर्क होता है इन दोनों का product, efficiency multiplied by time, तो दो सौ सत्तर यूनिट कार्य होगा। यहां तक समझ में आ गई बात। अरे भाई वर्क होता क्या है, वर्क होता है एफिशिएंसी मल्टीप्लाइड बाय टाइम। तो A plus B plus C की एफिशिएंसी मल्टीप्लाइड बाय इनका टाइम सत्ताईस दिन करने पर टोटल कार्य आ जाएगा। तो इनका एफिशिएंसी जो है दस यूनिट का है, तो सत्ताईस कार्य करना है, मतलब वर्क कितना हो गया, दो सौ सत्तर हो गया कि नहीं हो गया। यहां तक बात समझ में आ गई। अब टाइम किसका निकालना है, टाइम निकालना है आपको चार बटे नौ हिस्सा कार्य का जो बी सी मिलकर करते हैं। तो टाइम हमेशा होता है वर्क डिवाइडेड बाय एफिशिएंसी। कौन सा कार्य करना है, तो चार बटे नौ हिस्सा करना है। तो वर्क क्या है, चार बटे नौ हिस्सा किसका, दो सौ सत्तर का, ठीक, दो सौ सत्तर का चार बटे नौ हिस्सा कार्य है। और कार्य करने के लिए कौन है आपके साथ? आपके साथ बी है और सी है। बी और सी का टोटल अगर देखा जाए तो बी और सी मिलकर एक दिन में आठ कार्य करते हैं, एक दिन में आठ कार्य करते हैं, ठीक। तो बताइए भाई कितना टाइम लगेगा इनको पूरा कार्य करने में। ये चार जो है आठ को दो बार काट देगा, नौ जो है इसको तीस बार काट देगा, और तीस से दो जो है इसको पंद्रह बार काट देगा, मतलब पंद्रह दिन में कार्य पूरा हो जाएगा, फिफ्टीन डेज। यहां तक समझ में आ गया? B is the correct answer for this question, ठीक है। तो एफिशिएंसी से रिलेटेड जब क्वेश्चन दिया तो आप तीसरे कॉलम से सॉल्व करेंगे इसको। अगर टाइम से रिलेटेड दिया तो ये पहले कॉलम से काम करना है, लेकिन जब एफिशिएंसी दिया तो तीसरे कॉलम से आप इसको काम कर सकते हैं। इसमें सिमिलर पैटर्न का सवाल है तो ये इंपॉर्टेंट पैटर्न है। अगर आप प्रीवियस ईयर में देखेंगे तो 2018 cgl CHSL में सारे पेपर में इस पैटर्न के ऊपर बार-बार सवाल पूछा गया था। तो मैंने यहां पर एक और इस तरीके का पैटर्न का सवाल आपके स्क्रीन पर रखा है। इस सवाल को आपसे बन जाना चाहिए, किसी भी हाल में आप इसको बनाएंगे, ठीक है। ए बी सी मेरे सॉल्व करने के पहले आपसे बनना चाहिए। तो यहां पर चार, पांच और तीन दिया हुआ है, इसकी एफिशिएंसी, वर्क के बारे में नहीं पता, एफिशिएंसी के बारे में, टाइम के बारे में नहीं पता। दिया हुआ है वर्किंग टुगेदर ये लोग 25 दिन में कर सकते हैं, तो ए बी सी का कंबाइंड टाइम दिया हुआ है कि ये 25 डेज में पूरा करता है, ठीक, 25 डेज में ये पूरा काम को कंप्लीट कर सकता है। जब ये ए की एफिशिएंसी है, बी की एफिशिएंसी, सी की एफिशिएंसी, तो A plus B plus C के जो कंबाइंड एफिशिएंसी होगी तीनों को जोड़ना पड़ेगा। चार प्लस पांच नौ प्लस तीन करोगे तो बारह आएगा। मतलब वर्क क्या है, बारह मल्टीप्लाइड बाय पच्चीस, बारह मल्टीप्लाइड बाय पच्चीस करने पर तीन सौ यूनिट वर्क हो जाएगा, तीन सौ यूनिट वर्क हो जाएगा। अब सवाल पूछ रहा था कि वर्क पैंतीस प्रतिशत वर्क को ए सी मिलकर कितने दिन में करेंगे, तो टाइम किसका निकालना है, thirty five percent of the work, मतलब तीन सौ यूनिट का 35%। और काम करने के लिए आपके पास कौन है, तो ए है और सी है। ए की एफिशिएंसी आपके पास है, सी की एफिशिएंसी आपके पास है, ए और सी की एफिशिएंसी आपके पास है। ये चार काम करता है, ये तीन काम करता है। ए और सी को मिला दे तो यहां पर सात यूनिट काम होगा एक दिन में, ठीक। चलिए सॉल्व करिए, सात से कटेगा ये पांच बार और सौ से ये दोनों जीरो कट जाएंगे, मतलब कि पंद्रह दिन में पूरा कार्य हो जाएगा कंप्लीट, फिफ्टीन डेज, ठीक। तो बी जो है सवाल का सही उत्तर हो जाएगा यहां से इस सवाल। क्लियर है एफिशिएंसी रिलेटेड सवाल को कैसे हमें अप्रोच करना है, कि आपको यहां पर समझ में आ रहा है। चलिए आगे बढ़ते हैं इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। एफिशिएंसी से रिलेटेड तीसरा सवाल है। यहां पर आप देखेंगे तो क्वेश्चन का जो लैंग्वेज, लैंग्वेज है वो आपको परसेंटेज के टर्म्स में दिया है। तो परसेंटेज से रेशियो में जाना, रेशियो से परसेंटेज में जाना, ये सारी चीजें हमने परसेंटेज में और रेशियो में कवर करके रखा है। तो ये सारी चीजों को मैंने इसलिए पहले ही कवर किया था क्योंकि परसेंटेज के लैंग्वेज के ऊपर भी सवाल बनते हैं और जब लैंग्वेज के ऊपर परसेंटेज के सवाल बनते हैं तो आपको रेशियो निकालना आना चाहिए, ठीक। चलिए सॉल्व करते हैं। ए, बी और सी तीन लोग हैं। यहां टाइम के बारे में नहीं दिया, वर्क के बारे में नहीं दिया, एफिशिएंसी के बारे में कुछ इंफॉर्मेशन दिया। क्या दिया? ए की एफिशिएंसी जो है पचास परसेंट ज्यादा है बी से, और सी की एफिशिएंसी 40% कम है किससे, तो बी से। मतलब दोनों के दोनों जो रेफरेंस है वो बी का है। तो मैं मान लेता हूं बी का जो एफिशिएंसी है उसको 100 मान लेते हैं। इससे हमारा काम आसान हो जाएगा कि अगर बी की एफिशिएंसी 100 है तो ए की जो एफिशिएंसी है इससे 50% अधिक है। 50% अधिक मतलब ये 150 की एफिशिएंसी रखता है। और बी की दक्षता 40% कम है, यानी सी की जो दक्षता है वो बी से 40% कम है, मतलब यहां पर इसकी जो दक्षता होगी वो हो जाएगी 60। आप यहां पर रेशियो बनाना चाहते हैं तो यहां पर आप इसको तीनों जीरोस को काट के पंद्रह अनुपात दस अनुपात छह भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो यहां पर अब ये पिछले सवाल जैसा हो गया, क्योंकि अब आपने क्या कर दिया, आपने यहां पर दक्षता का अनुपात निकाल दिया। अब सवाल में बोल रहा है कि एक साथ कार्य करने पर ये इन्हें 20 दिन का समय लगता है। तो अगर मैं यहां ये देखूं कि ए की एफिशिएंसी इतनी, बी की एफिशिएंसी इतनी है, सी की एफिशिएंसी इतनी, तीनों को मिला दिया जाए तो A plus B plus C की जो कंबाइंड एफिशिएंसी हो जाएगी वो 15 प्लस 10 हो गया 25, 25 में 6 जोड़ दोगे तो 31 आ जाएगा, 31 आ जाएगा। यहां क्लियर हो गया। सवाल पूछ रहा है सी जो है 30% काम कितने दिन में करेगा। जब यहां दिया है कि ए बी सी जब कंबाइन हो जाए तो कार्य जो है वो कितने दिन में होता है, तो 20 दिन में होता है। मतलब वर्क की यदि मैं बात करूं तो 20 मल्टीप्लाइड बाय 31 इतना ही होगा, ठीक है, ये टोटल कार्य हो गया। अब टाइम होता है भाई वर्क डिवाइडेड बाय एफिशिएंसी। अब क्या कार्य करना है हमें, हमें 30% कार्य करना है, तो 30% कार्य कितना होगा, 30 बाय 100। और टोटल कार्य हमने अभी अभी निकाला है, ये टोटल कार्य क्योंकि टाइम इतना लग रहा था और एफिशिएंसी इतनी आई, तो एफिशिएंसी मल्टीप्लाइड बाय टाइम यानी 20 मल्टीप्लाइड बाय 31, ये हमारा टोटल कार्य है। लेकिन इस कार्य का 30% कार्य को सी पूछ रहा है, सी अकेले कितने दिन में करेगा, तो सी की एफिशिएंसी क्या है, 6 है, तो यहां पर डिवाइडेड बाय 6 कर लेते हैं, ठीक। तो बताइए कितना आ रहा है, देखिए 20 मल्टीप्लाइड बाय 30 जो है 600 होता है, 6 मल्टीप्लाइड बाय 100 भी 600 होता है, तो 600 बटा 600 कट गया, वैल्यू जो आई 31 आई, मतलब 31 जो है इतने दिनों में सी जो है इस कार्य को अकेले कंप्लीट कर देगा, ठीक है। एफिशिएंसी से रिलेटेड क्वेश्चन आया तो आप तीसरे कॉलम से सॉल्व करेंगे, टाइम से रिलेटेड सवाल आए तो आप पहले कॉलम से सॉल्व करेंगे, जिसमें आप एलसीएम लेकर सॉल्व करते हैं, ठीक है। चलिए यहां दिया हुआ है E is twice as efficient as F, if both of them can complete a work in 10 days by working together, then for how many days that E alone takes to complete the same work. E और F जो है F से दुगना कुशल है, यदि वे दोनों एक साथ काम करते हैं तो 10 दिन में कार्य जो है पूरा हो जाता है। E अकेले उस कार्य को कितने दिन में करेगा? तो देखिए सिंपल सा सवाल, E और F के बारे में इंफॉर्मेशन दिया हुआ है, टाइम के बारे में नहीं दिया, वर्क के बारे में दिया, एफिशिएंसी के बारे में दिया। E ट्वाइस एफिशिएंट है F से, मतलब अगर F एक दिन में एक कार्य करता है ये दुगना कार्य करेगा, ठीक। E जो है एक दिन में, यानी F एक दिन में एक कार्य करता है तो E जो है एक दिन में दो कार्य करेगा। F अगर एक दिन में एक कार्य करता है तो E एक दिन में दो कार्य करेगा, ठीक। अब आपको दिया हुआ है कि यहां पर 10 दिन में दोनों वर्किंग टुगेदर, दोनों मिलकर 10 दिन में कार्य कंप्लीट करते हैं, मतलब ये ई की एफिशिएंसी, ये एफ की एफिशिएंसी। जब दोनों मिल जाए तो एक दिन में 3 यूनिट कार्य होगा, और ई और एफ जब कंबाइन होते हैं तो एक दिन 10 दिन में कार्य कंप्लीट होता है। मतलब कार्य कितना हो गया, 3 मल्टीप्लाइड बाय 10 यानी 30 यूनिट का कार्य करना है। अब सवाल ये पूछ रहा था टाइम किसका निकालना था आपको कि ई इस कार्य को कितने दिन में करेगा, तो 30 यूनिट कार्य करना है, 2 की एफिशिएंसी रखता है ये, तो 30 बाय 2 कर लो तो 15 आ जाएगा। डायरेक्टली आप यहाँ पर इसकी भी जरूरत नहीं है, आप डायरेक्टली इस 30 को इस 2 से बांट देंगे, ठीक है, 30 से इस 2 को बांट देना तो यहाँ पर 15 आ जाएगा। और अगर पूछे एफ इस, इसको कितने दिन में काम कर रहा है तो, अ, 30 डिवाइडेड बाय 1 कर लेना, 30 उत्तर हो जाएगा। लेकिन क्योंकि ए के बारे में पूछ रहा था तो यहाँ 15 जो है इस सवाल का सही उत्तर हो जाएगा कि ई इस कार्य को 15 दिन में पूरा करता है, ठीक है। अब इसमें दिया हुआ है कि एक्स वाई से 3 गुना तेजी से कार्य करता है, X is 3 times fast as Y and is able to complete the work in 40 days less than Y, then find the time taken in which they can do the complete work together. तो एक्स जो है वाई की अपेक्षा 3 गुना दक्ष है, यानी एफिशिएंसी के बारे में दिया हुआ है। वाई जो है इस, इसलिए वाई को जो है 40 दिन कम लगते हैं इस कार्य को कंप्लीट करने के लिए, ठीक है। वाई से यानी एक्स को इसलिए यहाँ पे वाई से 40 दिन कम लगते हैं इस कार्य को कंप्लीट करने के। ज्ञात करना है दोनों मिलकर इस कार्य को कितना दिन में करेंगे। एक्स है वाई है, टाइम के बारे में इंफॉर्मेशन दिया है लेकिन डिफरेंस में दिया है, एफिशिएंसी के बारे में डायरेक्टली दिया है कि अगर वाई की एफिशिएंसी 1 है तो एक्स की एफिशिएंसी 3 होगी, ये दिया हुआ है। हमें क्या पता है भाई, हमें ये पता है कि एफिशिएंसी जो है इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू टाइम होता है जब वर्क कांस्टेंट है। तो अगर यहाँ तीन अनुपात एक है, ये क्या है, तीन अनुपात एक है कि नहीं है, इसका जो रेशियो है एक्स वाई का जो रेशियो है वो कितना है, एक्स अनुपात वाई का रेशियो, एक्स अनुपात वाई का रेशियो तीन अनुपात एक है, तो ये टाइम का रेशियो एक अनुपात तीन होगा। और सवाल में दिया है कि एक्स को जो टाइम कम लगता है वो 40 दिनों का टाइम कम लगता है, 40 डेज का, और 3 में यदि मैं 2 कम करूं तो इतना आएगा, मतलब 2 यूनिट का वैल्यू कितना है, 40 डेज का है, तो 1 यूनिट का वैल्यू कितना होगा, 20 डेज का होगा, 1 यूनिट का वैल्यू 20 डेज का होगा। तो यहां से आप ये डिटरमाइन कर सकते हैं कि एक्स को जो है 20 दिन का समय लगता है, और अगर ये 3 यूनिट है, ठीक है, 1 यूनिट का वैल्यू 20 है तो 3 यूनिट का वैल्यू कितना होगा, 60 होगा कि नहीं, मतलब ये 60 डेज में काम कर रहा है। तो यहां से हमारे पास ये इंफॉर्मेशन मिल गया। इस सभी इंफॉर्मेशन से हम ये निकाल सकते हैं कि एक्स, एक्स जो है एक दिन, मतलब कि इस कार्य को कितने दिन में करता है, वाई इस कार्य को कितने दिन में करता है। अब आपकी जो इच्छा है उसको आप मल्टीप्लाई करके वर्क निकाल सकते हैं। जैसे 3 को 20 से मल्टीप्लाई कर दीजिए, 60 यूनिट का वर्क आएगा, या 60 को 1 से मल्टीप्लाई कर दीजिए तो भी 60 यूनिट का वर्क आएगा, ठीक। तो यहां से हम ये डिटरमाइन कर सकते हैं कि वर्क कितना है। 3 मल्टीप्लाइड बाय 20 करने पर भी 60 आता है, 60 मल्टीप्लाइड बाय 1 करने पर भी वर्क आता है, क्योंकि वर्क होता क्या है, वर्क होता है भाई एफिशिएंसी टाइम का मल्टीपल। तो 3 की एफिशिएंसी x रखता है, x को 20 दिन लग रहे थे तो 20 इंटू तीन साठ आया, 1 मल्टीप्लाइड बाय 60 के तो भी 60 है, ठीक।
यहां तक क्लियर हो गया। आपको क्या निकालना है भाई, आपको निकालना है find the time taken when they work together. तो एक्स और वाई जब मिल जाते हैं, एक्स प्लस वाई जब मिल जाए तो एक दिन में 4 यूनिट काम होगा, इसको 4 से डिवाइड कर दीजिए, 15 दिन में कार्य कंप्लीट हो जाएगा। तो 15 इज द करेक्ट आंसर कि अगर दोनों मिल जाए तो इनकी एफिशिएंसी एक दिन में एक्स 3 यूनिट काम कर रहा था, ये 1 यूनिट, एक्स प्लस वाई 4 आ गया, 4 से इस 60 को बांट दीजिए तो यहां पर एक्स वाई का कंबाइंड टाइम आ जाएगा जो कि है 15 दिन। ठीक, चलिए ए को 2/5 हिस्सा करने में 9 दिन लगता है। ठीक है, A does two, two fifth of the work in 9 days, then B joined and they work together and completed the remaining work in 6 days. In how many days B can alone finish the work? A जो है किसी कार्य का 2/5 हिस्से को 9 दिन में पूरा कर सकता है, बी आ जाता है और वो दोनों मिलकर 3/5 हिस्से को कंप्लीट करने में कितना समय लगते हैं, तो बी को यहाँ पर पूरा कार्य को करने में कितना समय लगेगा, मतलब 6 दिन में कार्य कर रहे थे ये लोग, मतलब ए बी मिलकर शेष कार्य को 6 दिन में किए तो बी अकेले इस कार्य को कितने दिन में करेगा ये बता रहा है। तो ए जब कार्य किया तो ए 2/5 हिस्सा का कार्य जो है इतने दिन में किया, मतलब 9 दिन में, मतलब ए को पूरा कार्य करने में 9 डिवाइडेड बाय दो बाय पांच होगा, मतलब कि पैंतालीस बटे फोर्टी फाइव डिवाइडेड बाय टू, ठीक है, forty five divided by two days, इतने डेज में ए इस कार्य को पूरा करेगा। ए और बी के यदि मैं बात करूं, ठीक है, तो बी आ जाता है और बी जब मिलने के बाद रिमेनिंग काम को 6 डेज में कंप्लीट किया। तो देखिए अगर ए ने 2/5 हिस्सा कार्य कर लिया था तो रिमेनिंग कार्य कितना होगा, 3/5 हिस्सा होगा कि नहीं। अगर दो बट, दो बटे पांच हिस्सा अगर कंप्लीट हो गया है तो 3/5 हिस्सा अभी रिमेनिंग होगा। इस रिमेनिंग काम के लिए हमें दिया हुआ है कि ए और बी मिलकर इस कार्य को कितने दिन में करते हैं, तो 6 डेज में करते हैं। मतलब ए बी मिलकर अगर पूरे कार्य को करें तो छह बटा तीन बाय पांच हो जाएगा, मतलब 3 से इसको काटो तो यहां 2 आ रहा है, मतलब 10 दिन में ये पूरा कार्य करेंगे, मतलब ए बी पूरे कार्य को 10 दिन में करेंगे। क्या आप लोग को यहां तक समझ में आ गई बात है? तो हम यहां से ये निकाल सकते हैं ए बी को पूरा कार्य करने में कितना समय लगेगा। सवाल में ये पूछ रहा था कि बी अकेले इस कार्य को कितने दिन में करेगा, ठीक। तो देखिए इन दोनों का एलसीएम निकाल लेते हैं, 90 आएगा, तो ए की एफिशिएंसी 90 बटा इतना मतलब 4 हो जाएगी ए की एफिशिएंसी, और बी की एफिशिएंसी कितनी हो जाएगी 90 बटा 10 मतलब 9, सॉरी ये नब, ये बी की एफिशिएंसी नहीं है, और ए प्लस बी की एफिशिएंसी आ जाएगी क्योंकि यहाँ ए प्लस बी है तो 90 बटा 10 करोगे तो 9 आ जाएगी। मतलब अगर यहां पर मैं 4 डाल दूं तो 4 प्लस बी इतना है तो बी का वैल्यू आ जाएगा 5 का, और टाइम टेकन बाय बी निकालना था तो ये होता है वर्क यानी 90 बटे एफिशिएंसी यानी 5, क्योंकि बी के, बी का टाइम निकाल रहे हैं, तो 18 दिनों में वर्क पूरा कंप्लीट हो जाएगा। डी जो है इस सवाल का करेक्ट उत्तर हो जाएगा। यहां तक समझ में आ गई? चलिए चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। यहाँ पे दिया हुआ है X can do a piece of work in 24 days When he had worked for 4 days, Y joined. If the work is completed, if complete work was finished in 16 days, Y alone can do the work in how many days? देखिए यहां से दिया हुआ है कि, अ, X जो है वो 24 दिनों में किसी कार्य को कर सकता है, 4 दिन तक वह काम करता है और Y उसके साथ जुड़ जाता है इसके बाद, ठीक है। यदि पूरे कार्य को करने में कितना समय लगा, तो आपको यहां पर 16 दिन लगा। तो पू-, पूछा जा रहा है कि Y अकेले इस कार्य को कितने दिन में करेगा। देखिए सबसे पहली बात तो आपको ये समझना होगा कि X जो है पूरे कार्य को 24 दिन में करता है। कितने दिन में करता है? 24 डेज में। 4 दिन तक यदि वो काम करे तो 4/24 हिस्सा कार्य का हो जाएगा। यानी कि अगर मैं इसको काटूं यहां से 4 से, तो 1/6 हिस्सा जो है वर्क का अकेला अकेला, अ, X ही कंप्लीट कर देता है शुरुआती तौर पे। मतलब अब जो कार्य बचेगा वो 5/6 हिस्सा बचेगा, 5/6 हिस्सा बचेगा कार्य का। और इस कार्य को एक्स वाई मिलकर करेंगे। और जब एक्स वाई मिलकर कार्य कर रहे हैं तो देखिए पहले ही आपके 4 दिन गुजर चुके हैं और अब बोल रहा है पूरे कार्य को करने में 16 दिन लगते हैं, जिसमें से शुरुआत के 4 दिन तो एक्स अकेला कार्य किया था। मतलब अब एक्स और वाई जो शेष कार्य को कंप्लीट कर रहे हैं वो 5/6 हिस्सा है और इसको कंप्लीट करने में 12 दिन और लगेंगे, क्योंकि देखिए पहले तो ऑलरेडी यहां पर 4 दिन जा चुके थे, अब 16 दिन में अगर पूरे के पूरे कार्य को कंप्लीट कर रहे हैं, मतलब 4 दिन गया तो 12 दिन बचा। तो इसको डिवाइडेड बाय क्या करना होगा, 5/6 हिस्से से, क्योंकि एक्स और वाई जो है 5/6 हिस्सा कंप्लीट कर रहे हैं। मतलब अगर यहां पर 5/6 है तो इस 6 को मुझे ऊपर ले जाना पड़ेगा। मतलब एक्स वाई मिलकर किसी कार्य को 72/5 डेज में पूरा कंप्लीट करते हैं। ठीक, आपसे पूछ रहा था वाई अकेले इस कार्य को कितने दिन में करेगा, तो देखिए हमारे पास इंफॉर्मेशन क्या है, एक्स का है और एक्स वाई का है डेज में। एक्स इस कार्य को कितने दिन में कर रहा है, तो एक्स इस कार्य को 24 दिन में करता है। एक्स वाई मिलकर इसको 72/5 दिन में पूरे कार्य को कंप्लीट करते हैं, 72/5 डेज। ठीक, 72/5 डेज। यदि मैं इन दोनों का एलसीएम ले लूं तो यहां पर 72 एलसीएम आएगा, ये वर्क बन गया। मतलब एक्स एक एक दिन में कितना काम करेगा, तो 3 यूनिट काम करेगा। और एक्स वाई मिल जाए तो एक एक दिन में कितना कार्य होगा, क्योंकि यहाँ एक्स वाई का कंबाइंड टाइम दिया है 72 डिवाइडेड बाय 72/5, मतलब 5 यूनिट कार्य होगा एक दिन में। क्या आप यहां से बता सकते हैं कि वाई की एफिशिएंसी क्या है? तो वाई एक दिन में 2 यूनिट कार्य कर रहा होगा, क्योंकि एक्स की अकेले की एफिशिएंसी 3 की है, एक्स वाई की कंबाइंड एफिशिएंसी 5 की है। तो इस 3 को अगर एक्स की जगह डाल दें यहां पर, तो यहां से वाई की एफिशिएंसी आ जाएगी 2 की। ठीक, अब अगर वाई की एफिशिएंसी आ गई तो टाइम वाई का निकालने की कौन सी बड़ी बात है, क्योंकि 72 यूनिट काम करना है, जिसमें से वाई जो है एक दिन में 2 यूनिट काम कर रहा है, तो यहां से 36 दिन लगेंगे वाई को अकेले इस काम को कंप्लीट करने में। ठीक, तो सी जो है सवाल का सही उत्तर हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, Prateek and Akshay are working on an assignment. Prateek takes 6 hours to type 32 pages on a computer while Akshay takes 5 hours to type 40 pages. How much time will they take working together on the two different computers to type an assignment of 110 pages? तो ये सवाल फिर से एफिशिएंसी से रिलेटेड सवाल है, क्योंकि यहाँ प्रतीक और अक्षय की किसी कार्य कर रहे हैं जिसमें प्रतीक को कंप्लीट करने में अगर 32 पृष्ठ लिखने हैं तो यहाँ पर 6 घंटे लगता है, अक्षय को लगता है 40 पृष्ठ पढ़ने में 5 घंटे। तो अगर दोनों मिलकर अलग-अलग कंप्यूटर में एक साथ टाइप करते हैं तो 110 पृष्ठ, यानी ये आपका वर्क है, इस वर्क को करने में कितना समय लगेगा ये पूछ रहा है। तो हम ये जानते हैं भाई कि टाइम बराबर होता है वर्क डिवाइडेड बाय एफिशिएंसी, जिसमें वर्क तो 110 है और एफिशिएंसी जो होगी वो प्रतीक प्लस अक्षय की कंबाइंड एफिशिएंसी होगी। कैसे निकाल सकते हैं? प्रतीक की एफिशिएंसी बताइए क्या है, प्रतीक की एफिशिएंसी क्या है, 32 पेज करने में प्रतीक को 6 घंटे लगते हैं, तो वर्क डिवाइडेड बाय टाइम ही एफिशिएंसी होती है। अब यहाँ काम क्या है, तो पेजेस टाइप करना है, तो 32 डिवाइडेड बाय 6 मतलब ये हो जाएगा 16 डिवाइडेड बाय 3, ये इसकी एफिशिएंसी हो गई। अक्षय की बात करें तो यहाँ पर 40 डिवाइडेड बाय कितने की है पर पेज, मतलब कि 5 घंटे लगते हैं तो डिवाइडेड बाय 5, मतलब कि 8 पेज प्रति घंटे के हिसाब से यहाँ पर टाइपिंग हो रही है। तो प्रतीक प्लस अक्षय कर लिया जाए तो टोटल एफिशिएंसी हो जाएगी 16/3 प्लस 8, मतलब ये हो जाएगा 16 प्लस 24 डिवाइडेड बाय 3, मतलब कि 40/3 पेज प्रति घंटे के हिसाब से इनकी एफिशिएंसी हो जाएगी। और टाइम होती है भाई, टाइम होता है वर्क डिवाइडेड बाय एफिशिएंसी, तो वर्क 110 पन्नों का है और एफिशिएंसी 40/3 है प्रति घंटे की, ठीक है। तो इसको अगर सॉल्व करेंगे तो ये बन जाएगा 33 डिवाइडेड बाय 4, मतलब 8 सही 1/4 घंटे लगेंगे, तो 8 घंटे तो पूरे लगेंगे। और एक चौथाई का मतलब क्या हुआ, एक चौथाई का मतलब 60 मिनट का एक चौथा, मतलब कि 8 घंटे पूरे हो गए और 60 मिनट का 15 मिनट और लगेगा। क्योंकि देखिए ये एक चौथाई का मतलब क्या होता है, 8 घंटे तो पूरे हो गए, एक चौथाई मतलब अब एक घंटे का एक चौथाई, तो एक घंटे में 60 मिनट होता है, 60 से मल्टीप्लाई कर लीजिए तो 15 मिनट आएगा, ठीक है। मतलब एक घंटा पूरा लग गया और बाकी बचा हुआ 15 मिनट और लगेगा, ठीक है। चलिए अब देखिए ये एक स्टैंडर्ड पैटर्न ऑफ सवाल है जो आपके एग्जाम में पूछा जाता है और इसमें आपका जो है टाइम जा सकता है अगर आपको शॉर्ट ट्रिक नहीं पता। मैं डायरेक्टली आपको यहाँ शॉर्ट ट्रिक बता देता हूं। ए और बी मिलकर जब काम करते हैं तो यहां जो टाइम लगता है डेज में, उसके बारे में इंफॉर्मेशन दिया है कि टी डेज लगते हैं। ए को अकेले काम करने में कितना दिन लगता है, तो यहां ए को अकेले काम करने में टी प्लस 4 दिन लगते हैं। बी को अकेले काम करने में कितना लगता है, तो बी को टी प्लस नाइन डेज लगते हैं। बी को कितना लगता है, टी प्लस नाइन डेज। इस स्टैंडर्ड फॉर्मेट को आप नोट बना के रखिए कि कभी भी एग्जाम में ऐसा सवाल मिल जाए कि ए और बी को कंबाइन करने में जितना समय लग रहा है उससे कुछ ज्यादा समय ए अकेले को लगता है और उससे कुछ अलग ज्यादा समय बी को अकेले लगता है। ऐसे ही टाइम पे टी का डायरेक्ट मान आपको निकालना है, तो टी का डायरेक्ट मान हो जाता है स्क्वायर रूट किसका, तो 4 मल्टीप्लाइड बाय 9 का। 4 और 9 को मल्टीप्लाई कर लीजिए, मतलब 36 का स्क्वायर रूट तो टी का मान जो है वो है सिक्स डेज। तो टी का मान पूछा था तो छह दिन इसका करेक्ट उत्तर हो जाएगा। Clear? Direct standard pattern question है और इसमें आप डायरेक्ट शॉर्ट ट्रिक करिए, क्योंकि यहां पर अगर आप इसको डायरेक्ट बेसिक से सॉल्व करेंगे काफी लंबा सॉल्यूशन आता है, बट आपको यहां पर डायरेक्ट समझना है। शॉर्ट ट्रिक लगाने के पहले शॉर्ट ट्रिक कहां लगाना है ये सीखिए। ए बी मिलकर इसको टी डेज में कर रहे हैं, ए जो है इससे चार दिन ज्यादा लगता है, बी जो है इस, इससे नौ दिन ज्यादा लगाता है। तो अब टोटल कार्य को करने में जो टाइम लगेगा, इस टी का जो मान होगा, इस टी का मान यदि सवाल में पूछ रहा है तो वो हो जाता है स्क्वायर रूट इन दोनों संख्याओं का स्क्वायर रूट। ठीक है, तो अगर यहां से आपसे कोई पूछे कि बताइए भाई ए को कितना टाइम लगा, तो छह में चार दिन जोड़ देना दस आ जाएगा। कोई पूछे बी को कितना ज्यादा लगा तो छह में नौ दिन जोड़ देना तो पंद्रह दिन आएगा। ठीक, तो एक आखिरी सवाल मैं यहां पर इस वीडियो में लेता हूं। यहां पर आपको दिया हुआ है ए और बी किसी कार्य को निश्चित समय में करते हैं। ए अकेले को सत्ताईस दिन ज्यादा लगता है दोनों से कंपैरिजन में, बी अकेले को इतना दिन ज्यादा लगता है दोनों के कंपैरिजन में। So find the time taken by A. तो देखिए सवाल में डायरेक्टली यदि आपको टाइम निकालना होता, मतलब देखिए सवाल दिया हुआ है ए बी को जो टाइम लगता है, ए को इससे सत्ताईस दिन ज्यादा लगता है और बी को इससे पच्चीस बटा तीन दिन ज्यादा लगता है, बी को इससे पच्चीस बटा तीन दिन ज्यादा लगता है। तो डायरेक्टली इस टी का मान निकालना है तो क्या करना है, स्क्वायर रूट कर लेना है सत्ताईस मल्टीप्लाइड बाय पच्चीस बटा तीन का। ठीक, तीन से ये नौ बार कटेगा। अब देखिए नौ का स्क्वायर रूट तीन होता है, पच्चीस का स्क्वायर रूट पांच होता है, यानी पंद्रह डेज में ये दोनों मिलकर कार्य कर लेंगे। कौन दोनों मिलकर? ए और बी मिलकर इसे पंद्रह दिन में कार्य कंप्लीट कर लेंगे। लेकिन सवाल में क्या पूछा था, ए इस कार्य को कितने दिन में करेगा, ए अकेले इस कार्य को कितने दिन में करेगा, ये निकालना था। तो ए को यहां पर सत्ताईस दिन ज्यादा लगते हैं तो इसमें पंद्रह प्लस सत्ताईस जोड़ लीजिए तो यहां पर कितना आ जाएगा, फोर्टी टू डेज आ जाएगा। ठीक है, तो ये स्टैंडर्ड पैटर्न ऑफ सवाल है, स्क्वायर रूट मेथड इसको हम बोलते हैं। और स्क्वायर रूट मेथड वाला सवाल में आपको स्क्वायर रूट लगाना है, जहां शॉर्ट ट्रिक लगाना है वहां शॉर्ट ट्रिक लगाने से पीछे मत हटिए। ठीक है, चलिए अब इस वीडियो को मैं यहां पर रोकता हूं। Time and work के ऊपर एक और वीडियो आएगा, पार्ट टू वीडियो, जिसमें आपको यहां पर जब अलग-अलग यानी कि एक से ज्यादा व्यक्ति जब काम कर रहे हैं वहां पे हमें क्या करना है उस तरीके के सवाल मैं वहां पे लूंगा। साथ ही साथ उसमें मैं नेगेटिव एफिशिएंसी वाले क्वेश्चंस भी लूंगा, यानी कि पाइप एंड सिस्टम का भी क्वेश्चंस वहां पे मैं लूंगा पूरे के पूरे कॉन्सेप्ट के साथ। तो इस वीडियो को अब मैं यहाँ पे रोकता हूं। वीडियो अगर पसंद आया तो इसको लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना ना भूलें, क्योंकि फ्री ऑफ कॉस्ट जो कोर्स चल रहा है उसमें अगर आपको और बेहतर कंटेंट चाहिए तो हमारा मोटिवेशन हाई होता है जब आप इसको लाइक और सब्सक्राइब करते हैं और हम आपको और बेहतर कंटेंट प्रोवाइड करने की कोशिश करते हैं। ठीक है, साथ ही साथ मैं एक बार और रिपीट कर देता हूं, टेलीग्राम चैनल के साथ साथ टेलीग्राम ग्रुप डिस्कशन भी बना हुआ है। कुछ भी अगर लेक्चर में समझना है तो आप वहां पे हमारे साथ डिस्कशन कर सकते हैं, चाहे वो क्वेश्चन से रिलेटेड हो, चाहे जो आने वाले संडे को आपको प्रैक्टिस शीट प्रोवाइड किया जाएगा जिसका आंसर की आपको कमिंग मंडे मतलब कि वेडनेसडे को प्रोवाइड होता है, उससे रिलेटेड भी अगर आपको कोई क्वेश्चन समझ में नहीं आए तो वो आप वहां पे पूछ सकते हैं। चलिए इन्हीं कुछ बातों के साथ इस वीडियो को यहां रोकता हूं। थैंक यू सो मच, इस वीडियो में इतना ही।